संत परम हितकारी जैवो लंगहते धर निरुदधिर लंगहते नईववे लाम सोयं श्रीमान निखिल जगताम अंतरात्मावतिर्णों धर्मम्रक्षन्दिषदुकुषलं स्वामिनारायनोन गुनाति तोक्षरं ब्रम्म् भगवान पुरुषोत्तमह जनो जानन निदम सत्यम् मुच्यते भवबंधनात् श्री स्वामिनारायन भगवान नीजे अक्षर पुरुषोत्तमहराज नीजे गुनातितानंद स्वामि महराज नीजे भगजी महराज नीजे शास्त्रिजी महराज नीजे योगीजी महराज नीजे प्रमुक्ष्वामि महराज नीजे शास्त्री जी महाराज सार्द शताब्दी महोत्सवनी जै ब्रह्म सरूप शास्त्री जी महाराज आ धरातल पर प्रगड़ थया इने 150 वर्ष पूरा थवा जेह रहाजे अने ए निमित्ते आपन आखू वर्ष शास्त्री जी महाराज सार्द शताब्दी वर्ष तरीके उजविये शिये शास्त्री जी महाराज आ प्रुत्विय उपर प्रगड़ थया ने एमने जे आपियू एनो जारे विचार करिये त्यारे एवू लागे के आ प्रुत्वी ना लोको क्यारे येमनो रून चुकवी शके येम न थी एटलू मोटू प्रदान शास्त्री जी महाराजे करियू छे आ दुनिया नी अंदर कोई व्यक्ति घणा बदा लोको ना जीवन बचावे तो ने बवू मोटू काम करियू के वाई परन्तु शास्त्री जी महाराजे येव के काम करियू जेने लिते अनन्त जन्मोनी जे खोट हती ने ए टली गे आपड़ा अस्तित्वनी जे सार्थकता छे ए जेना पर आधार राखे ने एक काम शास्त्रीजी महराजे करी दितू एना विना आपनु जीवन वियर्थ थी जाए एना विना आपनु अस्तित्व वियर्थ थी जाए जारे शुद्ध उपास्तना प्रवर्तन माटे शास्त्रीजी महराज वडताल माथी बहर निकला त्यारे घणा बदा सारा लोकों नेवु थतू तू के आ पुरुष बाहर शुकाम निकला अटला सारा संत जेमनू आटलू महान जीवन छे तो ये वडताल मा केम नहर रहा ने बाहर केम निकला एवा बदा बुद्धिशाली, विद्वान अने समझू लोकों ने अंदर एक दोलत राम कुरुपाशंकर पंडिया पन हाता नडियाद ने अंदर रेता था संप्रदाईना पीध हरी बक्त हता वडताल कमिटी मा सब्य तरीके पन रहेला था गुजरातना प्रसिद्ध साक्षर पन हता एमने थयो के शास्त्रीजी माहराजनू जीवन बव सारू छे पन बाहर निकलाने बराबर न करियो गणा वर्षो पछे एमने शास्त्रीजी माहराजनी साथे प्रत्यक्ष पने मलवानू थयो त्यारे एमने पोता नी मुझुवण पोता नो जे प्रश्ण अतो ये रजू करयो के स्वामी तुम्हें बाहर शुकाम निकला नोखा न पड़ू जुए तमारे शास्त्री जी माहराजे एकदम निर्मत सर्ता थी जे जवाब आपयों ने एमने कितु के अमारे नोखा पड़ूद न थी अने हजू पन जोग नोखा न थी पड़ू आमे तो अत्यारे भेगाची एवडतालनी साथे बस एकज बाब अच्चे के गरडा मध्यनू एकविस्मू वचना मुरूद ए जो मानने राखवाम आवे तो अमारे जुदा पड़ू कोई छेज नी अमारी कोई डिमांड न थी आमे तो एटलूज के एचे के माहराद ना आव वचन ने मानने राखो तमे माहराद ना वचन ने सुकाम न थी मानता ए वखते दोलत रम पंड़िया एकिदू के स्वामी एव ते सुचे एमा मध्यना एक्वीसमा वचनामुर्त ने अंदर एना जवाब ने अंदर शास्त्रीजी माहराजे आखो अक्षर पुर्श्वत्तम सिद्धान समझावे जहारे एमने आवाद सामड़ी त्यारे दोलत रम पंड़िया किदू के स्वामी आतो बहुत मोटी वाद छे अने खरे खर श्रीजी माहराज जे काम लेना पृत्वी पर आवे आताई आज छे जो आटलू काम न थयोने आटली समझन नी दढ़ता संपरदाई नी अंदर न थय तो संपरदाई शा काम नो माहराज ने आववानू काम निश्फर थे जाए फेरो पड़े जो आटलू ना समझाई तो एवाद तमे बदा ने समझावी एमने किदू के स्वामी जो आ न थयो हो तो माहराज ने फरी आवो पड़े एवो काम तमे करी बतावी आजे तो तमे श्रीजी महराज ने गुणादितानन स्वामी नी धातोनी मुर्तियो पड़ावी दिदिछे शिखरबद्ध मंदिरो मा पणा काम एवो थेवो चे के कदाच बविश्यनी अंदर तमारा शिष्यो सोनाना सिहासन मा तमारी सोनानी मुर्तियो पड़ावे श्रीजी महराज अज्याज शत्रु बुरोषता श्रीजी महराज अत्यन्त निर्मल रदैना संतता एमने जे आप्यू छे एक कोईने बतावी देवा माटे नथी एमने केवल जीवना अत्यन्तिक हितनो विचार कर्यो अने एकले जे जे लोको पुर्वगरह छोड़ी ने शास्रीजी महराज निवाद समझायने लाग्यू के आवाद खरे खर अनिवारी अचे श्रीजी महराज गरडा प्रथमना सत्याविसमा वचनामुनतिन्दर वाद करी महराज केचे बगवान भजवानी सर्वने इच्छा चे पन समझन मा फेर री जायी चे अने समझन मा फेर इटले बधामा फेर प्राप्ती मा इटलो मटों फेर पड़े जाए जीवन मा एटलो मोटो फेर पड़ी जाए आपड़ा अंतरना सुख मा एटलो मोटो फेर पड़ी जाए समझन मा फेर एटली बद्धा प्रकारना लाबनी अंदर फेर पड़ी जाए तो ए फेर भांगवानों कामे शास्त्रीजी महराजे करियो शास्रीजी महराज सत्य निष्ठ पुरुषता, सिध्धान्त निष्ठ पुरुषता एमने जे काई कर्योंने सत्य माटेनो संग्राम कर्यो एक पत्र शास्रीजी महराजे आफरिकाना हरी बक्तोंने लख्यो छे जेनी अंदर अक्षर ने पुर्षवत्तम सिद्धान्त ना प्रमाणो रजु करिया छे गुणा अधितानें स्वामी अक्षर ब्रह्म चेनी वाज शास्रीजी माजे विस्तार पुर्वक प्रसंगो द्वारा अितिहासिक पूरावा साथे नोंदी छे यह आखो पत्र जारे पुरो थाईचे जारे छेल्ला भागनी अंदर शास्रीजी माहराज पोतानू रदै खुल्लू करीने मुकी देचे शास्रीजी माहराज लखेचे के अमे जे वाद करीचे ए केटली सत्य चे शास्रीजी माहराज केचे मने खोटीवात गोठावनी करीने बीजाने समझावीने स्वार्थ साथवो एवो आवडतू नथी आने असत्यमा घणू पाप छे भागवतमा लख्यू छे के न असत्यात परम पापं वली प्रुत्वे कहूं छे के बधा पापी पूरुशोंनो भार हूं सहन करी शकू छू पन असत्य बोलनारनो भार सहन करी शक्ती न थी माटे मारे कोई प्रकारे असत्य वातमा दुराग्रह करवानों होई नही माटे खास मारो विश्वास होई अने साच्चा बोलो प्रामानिक पुरुष हो एम मानता हो तो उपर्नी वाद साची मानी खरा अंतह करण थी स्वामी अनादी अक्षर छे ते वाद नी निष्ठा करशो ने श्रीजी माराज पुर्ण पुर्शत्तम भगवान छे ते वाद खचीत मान्जो कोण हता श्रीजी माहराज जे पुरुषे पोता ना जीवन नी अंदर कोई दिवस स्रीजी माहराद नी आगना के श्रीजी माहराद नो सिध्धान्ट एनी बहर आच्रण तो नती करयो संकल्प पन नती करयो एवा पुरुष अपड़ी समक्ष एम केचे के तमे मने साचा बोलो मानो चोके नहीं बेजिक वाद आखी उपासना नी वाद ए सत्पुरुष ना वचन उपर उबी जे जहने उपासना समझवी आशे आजे समझवी होई तो आजे आने लाख वरस समझवी तो लाख वरस पची एना माटेनू द्वार एककचे वचिनामरुत केचे के एक मात्र रस्तो एचे भगवानना स्वरुपने समझवानो कल्याननू द्वार खोलवानो पारलो किक भुमीकाने आ रदैनी अंदर द्रड करवानो एक मात्र रस्तो होई तो एचे सत्पुरुष्णे साचा बोला आपड़े केटला मानिये चे आजे आपड़े उपास्तानी वाद समझवाना ची एवाद फक्त एवा हेतू थी नथी के कोई आपड़ने प्रश्न पुछे तो आपड़े जवाब आपी सक्किया आवाद काई दलील बाजी शिखवा माटे निवाद न थी आउपास्तानी अंदर आपड़े पोते कई कक्षाय उभाँ ची आने एवाद आपड़े केटली प्रमाण मा रदै थी मानिये ची केटली प्रतिती चे आपड़े त्यांती आगल वध्वानी वाद आजे आपड़े समझवाना ची पड़े नो एकदम पायानो सिद्धान्द आपड़ा माटे आजे वाद थाई चे एवा लोकों माटे न थी के बार रस्ताव पर रखड़े चे न आपड़े न हाद पकड़े न हमझाविदी येना माटे न थी पड़ा रदै नी अंदर आ वाद नी वधारे स्थिर्ता था येना माटे नी चे शास्त्रीजी माहराजे एम केतु के तमे मने साचा बोलो प्रामानिक पूरुष मानू छुके नही शास्त्रीजी माहराज किवा पूरुष हता 85 वरश्णी उम्मरे जारे शास्त्रीजी माहराज अमदावाद मा आमली वाली पोल मा बिराज मान हता 21 मी में 1950 नो दिवस अतो अने ए वकते शास्त्रीजी महराजे एक अईतिहासिक निर्णै लिदो तो के बोचासन वासी अक्षर पुर्शोतम संस्थाना प्रमुख पदे 28 वरशना युवान शास्त्री नारायन सोरुप दास जीनी निमणुख करवी ए वकते संस्थाना केटलाक जूना हरी बगतो समर्पित हरी बगतो ममत्व वाला हरी बगतो एमने शास्त्रीजी माराजने किदू के स्वामी तमारो आ निर्णै अमने उतावडियो लागे छे एव़ लागे छे के आटला युवान नानी उमर्ना साधुने तमे जे कक्षानी सोपनी करो छो जवाबदारी नी एव़ लागे छे के कदाच भविश्यमा आपने पस्ताव बड़ से ए वकते शास्त्रीजी माराजे एकदम धीर गंभिर ता थी पण मक्कम ता थी रदैनी प्रतिती थी एक वाक्य उच्चारितों एक वाक्य शास्त्रीजी माराजनी आखी प्रतिभाने खुलनी करिया आपे उचे एक जवाक्य शास्त्रीजी माराज बोल्या के मैं मारा जीवन मां एक पण काम एव़ करियो न थी कि मारे क्यारे पस्ता हो पड़े आ एक वाक्य ए शास्त्रीजी महरादने दुनियानी साड़ा छ अबजनी वस्ती थी आजे तो जुदू पाड़े छे पण आ दुनियाना इतिहास मा जेटला काई आ दुनियानी अंदर महापूरुषो थया आसे ने ए बद्धा थी जुदा पाड़ी देशे गुणातित गुरुपरंपर शुचे आपनने एक वाक्य समझावेशे दुनियान भारना महापूरुषो ने तमे लियाओ जिवाननी अंदर एकपण वार पस्ता होना पड़ी होई आपने पोता नो विचार करिये तो आपनने ख्याला आवेशे के आपने तो समझू चिये बुद्धिशाली चिये सत्संगी चिये संसकारी चिये निष्ठा वाला पन चिये पन दिवसमा केटली वार एउँ बने चे के आपनने पस्ताव पड़े चे बोल्या पचिये थाई के न बोल्यो होत्तो सारो होतो तो क्या रेक न बोल्या पचिये थाई के बोल्यो होत्तो सारो होतो कर्या पचिये थाई के न करियो होत्तो सारो होतो क्या रेक न कर्या पचिये थाई के करियो होत्तो सारो होतो बोल्वा मा थाई खावा मा थाए, जोवा मा थाए, सांबलवा मा थाए, विचारवा मा थाए अरे दिवसमा केटली वखत आओ उथाई चे आखी जिन्दगी मा एक पन वखत जे पुरुष्णे पस्तावानो वारो ना आवियो एक पन वार एमनी जागरों ते कई कक्षानी होई एमना जिवान इंदर सिधान तो किटला क्लियर होई ए पोते जे वर्तन करता होई एनी अंदर किटला सिधान्तिक होई पोताना गुरु औने पोताना इस्टदेवनी मरजी ने किटली रदयमा धारी होई त्यारे पुरु शेम बोली सके का तो हाव कोई गपा मार ना रहोँ ये आवो बोले आवो बोलवानी हिम्मतत ना चाले पन शास्त्रीजी महराज एकदम कॉन्फिडेंस थे वो बोले चे में मारा जीवनमा एकपण काम क्यारे एवो कर्यू न थी के मारे पस्ताव पड़े क्यों जीवन असे जारे गुवर्दनबाई कोठारी वड़ताल संस्था नू सर्वस्व के वाए वाहता पांच-पांच आचार्यनी पेढी सुधी आखी वड़ता संस्थानी अंदर एक सदगुरु करता पण वधारे संदमान जेने प्राप्त थयू होई एवा गुवर्दनबाई कोठारी वड़ता संस्था माटे समर्पित जीवन अत्यन्त शुद्ध कोई आंगली करी शके नी मोटा मोटा ने कदा सादुने पन बोता ने जीवन ने अंदर काई भूल थाई होई तो निश्कपड थाई प्रायस चितले गुवर्दनबाई कोठारी पासे एवो एमनू जीवन अतो पन ए गुवर्दनबाई कोठारी अक्षर पुर्शोत्तम उपास्नाना जे प्रखर विरोध्यों केवाई ने मना एक ए गुवर्दनबाई कोठारी एनी त्रीजी विलक्षन ताए के शास्त्रीजी महराज सते अत्यन थेत जारे शास्त्रीजी महराज वडतालनी अंदर जनान सत्र करता आज आपने करवाना छी एने ए नवू न थी शास्त्रीजी महराज एक दिवस्तनी वचनामुतनी पारायन गोठालनी वडतालनी अंदर आने सभामंडपने शास्त्रीजी महराज ए पोते भगवानना सोरुपनो निरुपन करता ए वखते गोवर्दनबाई कोठारी बहुज आदर पुर्वक शास्त्रीजी महराज नी एक कथा सांबलवा बेसता त्यारे कोई द्वेश भाव थी गोवर्दनबाई कोठारी ने किदू के कोठारी आप बीजा बदा तो आप बंडियानी कथा मा बेसे बराबर शे पन तमेके मेनी कथा मा बेसोचो त्यारे ए वखते गोवर्दनबाई केता के वड़तालना बे हजार त्यागी नी अंदर शास्त्री यगन पुरुषदास जे उस्त्रियन धन्नो त्यागी में हजी सुथी भीजो दीठो नथी एटले एनी वाटो एनी वाटो मने साकरना कटका जेवी लागे छे गोवर्दनबाई कोठारी एक प्रसंगेव बोलया था कि जो शास्त्री यगन पुरुष्दास नस्त्री अने धन्ना त्यागनी अंदर कोई साधारण पन खोट बतावी दे तो मारू माथु डूल थी जै इटलो विश्वास शास्त्रीजी महराजी यमनो संपादित करेलो किटलू शुद्ध, किटलू पवित्र, किटलू महान शास्त्रीजी महराजनू जीवन हसे जीवननी अंदर कोई दिवस, यमने कोई व्यक्ति प्रत्य येनू अहीत थाई एवी एकपण क्रिया करी नथी, एकपण वचन बोल्या नथी अरे एकपण संकल्प करेलो नथी शास्त्रीजी महराजे एवा पुरुष आपड़ी समक्ष एम केचे के तमे मने साच्चा बोलो मानस मानो छो के नई खोटु बोले आवा पुरुष आना थीज उपास्नाना द्वार खुले चे केटली द्रड़ता चे आपड़ा अंतरनी अंदर आपड़ी गुरुपरंपरा प्रत्य सत्य निष्ठानी तो शास्त्रीजी महराजे एक इदू के महरे कोई असत्य वातनो दुरागढ़ करो नथी पण मने साच्या बोलो औने प्रामानिक पुरुष ए तमे मानो छोके नहीं शास्त्रीजी महराज केवल सत्य माटे आखी जिन्दगी जजूम्या आने एटले एमनी साथे जे जोडाया ने एपन एवाज सत्य निष्ठ सिही जेवा पुरुष जोडाया जारे शास्त्रीजी माज वड़ताल माथी बहार निकला त्यारे एमनी साथे जे जे जोडाया था धुरंदर कोठारी ओपन हता जे वड़ताल संस्तामा उची पद्वी उपर था जीवन मा अत्यंत पवित्र हता कोठारी जेठा भगत मुंबई मंदिर ना कोठारी ए शास्त्रीजी माहरादनी साथे बार निकले गया कोठारी जीबाय जुनागण मंदिर ना कोठारी शास्त्रीजी माहरादनी साथे अक्षर पुर्शोत्तम उपासना मते बार निकले गया कोठारी बेचर भगत एक वकत वड़ताल संस्ताना कोठारी ना मुख्य मदद निष अशास्त्रीजी महाराज नी साते बाहर निकला कोठारी शंकर भगत कोठारी प्रभुदास आ बदा मोटा मोटा कोठारियों जरे बाहर निकला शेना माटे यही लाला जहती के शास्त्रीजी माहराज आपने कोई नवी वधारे सत्ता आपसे लोको पक्ष बल्टो सुकाम करे पराबर ने आईना करता कहीं के वधारे माल चे आईना करता वधारे सेफ्टी चे वधारे सलामती जुए वधारे लाब जुए त्यारे मानस पक्ष बदलता होई चे आ मोटा कोठारियों चे एने सलामती तो उल्टानी जवानी त्या सिक्योर्ड था वड़ताल मां अहीं तो मार खावाना हता आने त्या एमनी पद हतो एमनी सत्ता हती मंदिरों ना मोटा मोटा मंदिरों ना कोठारी होता आहीं आवी ने कोना कोठारी बनवाना है अहीं तो मंदिर अधनो तो कोठारी शाना रखडवानू होतो हैं तो आन चत्तायमनी साथे जोडाया शेना माटे कोई पद नी सत्तानी लालच थी नहीं एक सत्यनिष्ठ पुरुष्टनी साथे जे जोडाय ने पन बदा एना जेवाज जोडाय सजातीय सजातीय भेगा थाय अपने मंदिर निनर बदा भेगा थया होये अने सबा पच्छीनों के रिशेस् नो के पच्छीनों टाइम होई कि समही आमा भेगा थया होई कि भापाना दर्शन माथे ते सारंग पूरा आवया होई त्यां बदा हरी वक्तों भेगा थया Ahora तो ये वक्षत है तमें जोडो बालको बालको भेगा थी जैसे गमेद्या थी जुवानिया हो इने जुवानिया साथे ज बेशे अने चारपा जुवानिया बेठा हो इने एमा एक भाभाव इन बेहें तो जुवानिया उबाथे इन बीजे जिता रे सुवान नो थाए सर्के सर्का साथे सुवान थाई चे गामनी अंदर एक नवो दारुडियों मान साव्यों होई तो एने बोड़ पड़नों सोधू पड़े हा हरके हरका भेगा थाई जे शोधिदले एक सर्की रूची वाड़ा चे ने एने भेगा था था वार लागती नथी शास्त्री जी माहराज इस साचा पूरुषता ने एटले बदा साचा बेगा थाया आने ज्यां बदा खोटा होई ते बदा खोटा जबेगा थाई शास्त्री जी माहराज नी साथे जोड़ायला गोवर्धन भाई और जेठा भाई कोठारी निर्गुंडा स्वामी, एमनो एक पत्र इस्विशन ओगनीसों ने 16 साल मा, आज थी लगबग अठानु वर्ष पूर्वे एक लखायेलो छे, आने ए आ लिखितन शास्त्री यगनपूरुष दास्ची गरंतरी अंदर छपायेलो छे, सारुगपूर मंदिनी प्रतिष्ठाने थोड़क महिनाओनी वारती, ए वकते निर्गुंडा स्वामी आ पत्र नी अंदर एक जाहेर नामू लखे छे, जाहेर नामू एटले, एक जाहेर नी अंदर अक्षर पुर्ष्वत्तम सिद्धान्त नी स्पस्टता हो लखे छे, आने एनी अंदर निर्गुंडा स्वामी छेले एक वात मुके छे, कि अमे कोई पक्षा पक्षी थी, अगर कोईने दबाववा, अगर अभिमाने करीने आकाम करता हो ये, अगर कोईने पाचा पाडवा करता हो ये, अगर वर्ताल के गरड़ा थी मोटा थवाना सबब थी करता हो तो कोटान कोटी परमहसों ने मार्यानू पाप छे, किटली शुद्ध भावना चे, जरे दिल्ली अक्षरदाम ने उदगाटन थे हो ये वकते प्रमुक स्वामी माहराज इनी उदगाटन सभा मा आवाद बोल्या था, कि अमे जे आ काम करियू छे, एक काई दुनिया ने ब सामे लोको पड़कारो फेकताता, सामे लोको निंदा करताता, छता पन आ संतोना रदेमा स्वप्नमा पणे वो घाट थे हो नथी, कि आपनने आटलाब दा पाचा पड़वा परियत्न करे चे, चालो आपने इबतावी दे, यह उग्यारी नत थे हो, मेहनत खुब करी, समर् पन भावना केवी चे, आने confidence केटलो चे पोताना रदेमा, के जो अमारा रदेमा क्याई पन खुणामा पने भी भावना होई, के कोईने दबाववा चे, पाचा पाडवा चे, बतावी देवू चे, मोटा थे जवू चे, तो कोटान कोटी परमांसोने मार्यानू आमने पच्छी केचे, के आ सोगन खास अंतह करणने खातरी माटे जग जाहर मुकी दिदा चे, आ सोगन न खादा उत्ते के खोटा चे उननो तू, पने इनी सत्यता अपन्डाना थी देखाई चे, निर्गुंदा स्वामी लख्यू, आने पच्छी बिजा एक पत्रनने आमी कुबेर भाईने लखेचे, के विशेश एटलू जरूर जान जो, के अत्यारे जे विरोध करेचे ने, एक दिवस आवातने साच्ची मान से, आने नमता आउशे, आने साच्चे देवले घंट वाक्षे, कारण के आपडे तो माथू का अपनार नो पन त्रिकाल माए को दिवस आउगुण छेजनी, कितलो आत्म विश्वास चे, आजे जे विरोध करेचे, आउतिकाले नमता आउशे, आ कॉन्फिडेंस जे आवेचे, शेमाती आवेचे, सत्य निष्ठा, आमे जे करिये चेने साच्चु काम चे, वो अमारो अंतर आत्म कबूल करेचे, आने ज जे क्लेरिटी होई छे, एने जे कॉंशियंस होई छेने, ए जुदा प्रकार्न होई छे, अंगरे जीमा एक वाक्या छे, के नो पिलो is as soft as clear conscience, साउथी सुवाल वशिकु कायू, चे आपनने उंगवानी अंदर वधारे काम लागे, साउथी सुवाल वशिकु कायू, क्लियर आपमने अंधर कोई डंक ना होई, आपने अंदर कोई विजो एजेंडा ना होई, आपने बोलता होई बार जुदो lock ले अंधर कोई भाव ना होई, एवो जे क्लियर चे, एनो सफ्ट वशिको बिजो कोई नथी, एना जिवी उंग भिजा कोई ना आवे नि, आ संतो, यह जुओ तो बठी मा जिवता ता बठी मा एवा बार्थी संजोगु हता आने चता पन अंतर थी अटली एमने शांती हती एनु कारण सुमतु क्लियर कॉंशियंस कोई बिजो एजेंडा नी सत्य माटे नो संग्राम हतो अने एना माटे आसंतो छे एन निकली पड़ाता सत्य ने वरेला पूरुशो हता प्रश्न खाली आपने एटलो थाई के भले साची वाद होई और भले कदाच आपने कोई ने पाचा पाड़वा माटे न करता होई है पन जे वाद करवाथी उपाधी थाई जे वाद करवाथी माथा को टूबी थाई यवी शुकाम करवी शुकाम शास्त्री जी महराज समझो के अक्षर पुर्शो तमनी वाद साची अती साची चे चलो बदू समझी लिदू पन एना माटे आटली बदी माथा कोट शुकाम करवानी नवो संपरदय शुकाम उपो करवानो नवी संस्था शुकाम उपी करवानी आ साची वाथ होई तो बेठा बेठा पोते भजन करे ले औने अंतरमा भजन करी अने पोते सुख्या आरे औने आत्यंती कल्याणने पोते प्राप्त करे ले कद आज पोता नी पांसे बेपाद दस जना आवे तो एने समझावे पन एना माटे आटलू मोटो तंत्र अभू करवानी शू जरूर अती शास्त्री जी महाराज ने के मेटलो बोदो एमने संगराम खेल आना माटे आवाज जो समझवी होई तो आपड़े महाराज ना वचनामुत ना वचनों ने धारवा पड़े श्री जी महाराजे उपास्तानी वाद करता कि तो कि आनी अंदर जो खामी रे तो एटली मोटी खामी रे जाए आपड़ा माटे नी वाद चे ये तो पोते समझी ने बेठा ता पण आपणने भविश्य नी पेड़े ने जो आवाद न मले तो एना जीवर मा किटली बदी खामी रे जाए उपास्तानी वाद न समझाई तो एनी वाद च्रीजी माराजे करी चे गरडा परतमना बोत्तेर माँ बचनावत मा माराजे किदू कि कोई भगवान नो भक्त होई अने एने काल अने कर्म बनने कठन होई काल कठन होई औने कर्म पन कठन होई पन जो एना रदैमा भगवान निस्ठा पाकी होई तो एक काल औने कर्म भेगा थाईने भक्तनु भुंडू करी सकता नथी आ दुनिया नी अंदर जेटला काई दुख आपणे अनुभविये छे ने इबद्धाने जो आपणे बे शब्दमा केवा होई तो काल औने कर्म मा बधा आवी जाई जाई चे कर्म ना दुख एटले प्रारब्धना दुख पूर्वे आपणे कोई कर्म कर्या होई आपणे प्रारब्धना रुपमा प्राप्त थया चे आने आदेहे करीन आपणे जी क्रियमान कर्म करिये चे एना थे पन आपणे नवा दुख उबा थाई चे तो आपना प्रारब्धना अने क्रियमाणना जेटला काई दुख छे ए बधा कर्मना दुख छे ले कर्म कठान होई तो एने जीवनमा कस्टो आवता होई छे आने बीचु कालनो दुख एकले सुम देश कालनो दुख वर्तमान परिस्थितिनो दुख क्या रेक दैव संबंधि आपत्ति आवे अति वुरुष्टी अना वुरुष्टी भुकांप समझो ए कालनो दुख आवियो आपनी आजु बाजु रेनारा लोको ना स्वभाव ना घणा दुख आपने नड़ता होई छे घरवालानो स्वभाव चुकरानो स्वभाव मम्मी पपानो स्वभाव पाडोशी नो स्वभाव नड़ता होई छे आपने आ दुनिया नी अंदर आपड़ा देश मा प्रवर्त थी परिस्थिति आपण न नड़ती होई चे मोंगवारी नडे, प्रष्टाचार नडे, नडे आपण ने आ बधा काल ना दुखोनी अंदर आवे तो जेटला काई आपड़ा जीवन मा आपड़े दुखना अनुबव करिये चे महार के आपड़ा अंतर मा ए बधाने जो बेशब्द मा केवा होई तेवु केवाई के काल ने कर्म ना दुख चे महराज एम केचे के कोई भक्तनू काल पन कठन होई, कर्म पन कठन होई पन जो एने भगवान नी निष्ठा पाकी होई तो काल ने कर्म बेगा थे इने भक्तनू भूंडू करी सकता नथी जीवन नी जे क्षणे आपड़ा अंतर मा मुझवन, दुख, हताशा, टेंशन, स्ट्रेस आवे चे एनी लिंक, क्यांक आपड़ी उपास्तनानी खामी साथे जुडाये लीजे कोई जिग्याए आपड़ी निष्ठा संबंदी समझन मा खामी छे, छे अने छेज तो अने तोज आपड़ी अंतर मा अशान्ती थाए फरी आपड़ी याद करिये आज उपास्तनानी वाज छे, एक खाली एना माटे नथी कि आपड़ी कोखनी साथे दलिल बाजी करीने आपड़ी वाज साच्ची साबीत करिये एना किटलाग पोईंट आपणने मली जाए एना माटे नथी, आ साधनानो भाग छे जीवन महत्वमा सौथी वदारे महत्वनी वस्तुवने अन्दर आवे चे माहराज केके भक्तनू काल ने कर्म बनने कठन होई तो पण ए भक्तनू भुंडू करी सकता नथी आने पच्छिनी वाट्तो एना थी ये भारे चे महाराज एम केह चे के जो ए भक्तने भगवान प्रत्तेने निष्ठामा काईक कसर होई तो भगवान पण एनू रुडू करी सकता नथी आ वचनामुत माटे संस्वाम एउ केता क्या भगवान लबड्यानू वचनामुत चे एउ टाइटल आपता भगवान लबडे कोई दिवस सर्व करताने सर्व समर्थ एक जग्याईवी चे जा महाराज पोते की दूझे अमे रुडू नहीं करी सक्या जो तमे निष्ठानी अवली गाठ बांदी हसे जो साच्ची वात सत्पूरुष्ठ की नहीं समझा हो तो जो कस पने एपन आपनों रुडू करी सकवाना न थी एटल्या प्रोसेस किटली अनिवारिय थी गई उपासना समझवानी प्रक्रिया एक किटली बदी अनिवारिय थी गई तो एक तो प्रथमना बोतेर्मा वच्णामुत ने समझे त्यारे खबर पड़े शास्त्रीजी माराज सुँ आपनने आपवा माटे वडताल्थी बहार निकलाता आने शेना माटे एमने आखी जिन्दगी संगर्शों सहन किराता आपड़े जीवनमा जेकाई जोये चे बद्धु आना आधारे उबूचे उपास्तनानी द्रडता एटले अंतरमा सूख अंतरमा शांती आत्यांतिक लाब बद्धु एनी अंदर समाये लूचे शास्त्रीजी माहराजे नक्की करेलू के ए मारे टालूचे ए वक्षते लोकोनेम लाक्तु अशे क्या सुका माथा कुट करता हासे पन शास्त्रीजी माहराज ए वक्षते आपड़ने जोता हासे क्या थी सो वर्ष पची क्या थी सवासो वर्ष पची तारिक 27 फेबुरुआरी 2004 ना दिव से गांधी नगर नी अंदर हज्जारों हरी भक्तों एक साथे भेगा थाई अने अनन्त जन्मनी कसर टली जाए एवी उपास्तनानी वाद चोक्खे चोक्खी अने खुले खुली बोली सके साम्बली सके विचारी शके एना माटे आजे मारे मरणिया थऊ पड़से इवामने विचारी वहसे जो एमने एवक्ते बहु सारा संबंधो राखवा माटे पोतानी सारप राखवा माटे लोकोने मारा प्रत्य सदभावरे एटला माटे काई माथा कुट न था एटला माटे काई बहु दुख न पड़ एटला माटे पोतानी सला मती पोतानी सेफ्ती माटे जो एमने आ वाद धिमे धिमे चलावी होत, जेम चाले एम चलावी होत, तो त्यार आपड़े कोई अई बेठा होत, नई, खोली आपी एमने, खोणी उग्नान जग जाहेर करू एमने, आजे करी सकिये ची आपड़े, पड़े ये वकत ते एमने अत्यन तगत्यनू मान्योतू कि आना विना केटलों मोटो मार के बंध थे जाएछे, तरना ओथे आखो डुंगर दबाई जाएछे, ए तरनू खसेडाव अगर छुटको नथी, अने तले अमने आग कर्यू, एजे स्वरूपनिष्ठानी वाद, एजे उपास्तानी वादे अमने समझावी, योगी जी मह महराज एने नानी कथा द्वारा, नानी वार्ता द्वारा सरल ताथी समझावेशे, योगी जी महराज वार्ता केता के गामनी अंदर बे मित्रों रहे, पक्का मित्रों, एक मित्र जन्मतीज अंध हतो, और एक मित्र जन्मतीज पंगु हतो, एक हतो आंधलो और एक हतो पन मित्रो बन्ने पाक्का आखो दिवस भेगान भेगाश होई एटले कोग जिगे जवु होई तो ये बन्ने वच्चे वी समझूती थेली हती कि लंगडो अचे न आंध्रा न खबा पर चड़ी जाए एटले उपर बेठो बेठो रस्तो बतावे अन ए प्रमान आंध्रो चा ये आम शकुनावली नो जानकार हतो शुकन कोने के वाई अपशुकन कोने के वाई बहु सारु ये उग्नान अतु एटले एने एक वखत पोताना मित्र ने वात वात मा वात करेली के सारा मा सारु शुकन का उखेवाई के कोग वखत ते उबने के काली देवचकली होई ये उड़ती उड़ती आवे औने हलना सगन माथी त्रण वार पसर थाई जाए औने आपने आपड़ी आँख ती जोता होए है औने ए जोता जोता जो आपड़ी आँख फरके नहीं तो समझु एना जो एके शुकन नहीं आवे आवाद पेला ने बराबर याद रेगी थी भाई लंगड़ा भाई ने आवे एक वारे उठायो के शियाळा नो वखत अतो सवारे आठेक वाग्या नो समय अतो बनने जना खेतर नी अंदर बेठा था अलक मलक नी वातो करता था अने ये वखत बन्यो आउग के एक काली देवचकली उड़ती उड़ती आवी त्रण लंगड अने लंगड़ा जोई ली तो अने के भाई आउग अंदरा गजब थे गयो के सुँआ के काली देवचकली आवी अलना सगन मा थी त्रण बार पसार थीन उड़ी गई के ते जोई के हा सगी आखे क्या मेरी सगी आखे जोई क्या आख फरकी थी के जराईनो थी फरकी परकी ते खबाबर चड़ावी दे तो हाल्वा माड़ा अने हालता हालता बे अडिकल लाग थाया अने एक सरस मोटू शेहर आवी गयो शेहर नी मुख्य बजार नी अंदर बनने आवी गया आजू-बाजू बदा भव्य शोरूम होता एमा पेला अंधला एकितु के जोबाई एक मोट्टी जवेलर्स नी दुकान, सोनाना धागिन आपन माले और हीरा लाटू शेहर आने उने जोयू भी जौरदार शोरूम देखाए से, यह कै मने रस्तो बता हाले मा चड़ी जी आपने हाव मवाली जेवा माण सो अने अवी दुकान मा चड़ता आपने जोसे ने तो भाई कोकने संकां जैसे। प्लों के वह गित्या काली देवचेकली है हो यहां टो बराबर शे। के तरण बारज पसारती तो तरण बार भाक क्या हां टर ज्रणेट भार तो बराबर जो युई हुए है के बराबर जो युँए आँख फरकी छे, के नथी फरकी, तो के तो चड़ी जा कहीं थावान नथी, चड़ी क्या दुकान नियंदर, ये के जो आजु बजु सू परिस्थिती छे, ये के त्यारे पोणा बार बार वाग्यानों समय थे हो छे, आजु बजु शेट तो देखाता नथी, एक नोकर अचिषम में, के चालीद देवा एक ला सुपना है, Tao के थो काई चिना नथी, तो ख़ोली थी, तू रू अटो करूं के खोल पैला जो बरना पड़ी, आम गामनी बाहर निकली गया, आब आजू पंदर वीस मिनिट थाई, आने शेट पांच आउता चाउता आवया, आने जहां दुकान मा प्रवेश्क करो ने, एकदम द्रास को बढ़ो, तीजोरी खुली, खाली, पिलो नो करतो हजी, जोका खातो तो, एटले ए वखत नी जे घोडे सवार पोलीस असे आवी गई, कोई ने पूछू आई थी, कोई ने जता दीठा, त्यारे बाजू बाजू बाला कोई कि दुक के हाँ, कोई के का आंधुरन लंगड़ आई थी, उतरता जूया तामे, कई बाजू गया, क्या आँ बाजू गया है, पोली पोलीस अने हाथ मा बंदूख, एंडे कि दुक के बाजू आँ आँ अवे दिवसोपति गया पड़ा, पाजू बाजू पोलीस अवे बंदूखदारी चे पलो आंधू शांती थी के काली देव चकली नुक्याम चे तो बराबर चे तो के तू मुझाइश नी आपने काई थ मजब जाएवान थी, रस्तानी बाजू मा उंडी एक खीन जव मार गतो, उतरी अबने अंदर, पोलीस ना खबर अदू पड़ा निकली या पाजू अगल, पाजबने रोड उड उड हल्वा मड़ा, अड़ो कल लाग तो, कल लाग तो, दोड कल लाग तो, पेली पोलीस तो अगल जही कोई देखाणू नहीं, पाचल वलता था, आ बाजू वड़ू थेवले गाम मा थी बिजी कुमकावी पोलीस नी, ए त्रण पोलीस था घोडे सवार, ए बंदुकदारी था, और एक जग्याए यह बने गियू, कि आंध्रोन लगडो वच्चो वच था, पेला पोली हुआ है, आंध्रोन लगडो वच्चो जोई, एनि कि आंध्रोन हावे तो बचवानी कोई शक्यता न थी, त्रण पोलीस था बाजू थे, त्रण पोलीस पाचल थे, बंदुकदारी गी जग्याए यह बन्दुकदारी थे, आंध्रोन शांती थी कि कि काली देव चकली नू वन, टू, थरी करी ने धढ़ाका कर्या, आंध्रोन लंगडो हेठे बही गया, आ बाजुनी त्रण गोली इचे ने आ बाजु वालान वागी, आ बाजुनी त्रण गोली आ बाजु वालान वागी. अशक्य जेवी वात लागे चे, योगी बापा कोई दिवस जिन्दगे मां खोटू बोला न थी, गोविन सेजी चुडास मां कलेक्टर था, येमने योगी बापाने प्रश्न पूछो, के बापा, तमारी वचन सिद्धिनू रहस्य सूचे, तमें जे बोलो ये सत्के थाई च ये योगी बापा के, के आमें जीवन मां एक ख्षाण पन महराज ने भूलता न थी, आने बीजु ए, के आमें जिन्दगी मां क्यारी खोटू बोलता न थी, जिन्दगी मां क्यारे आमें खोटू बोलता न थी, महराज ने एक ख्षाण पन आमें भूलता न थी, ए योगी योगी बापा आना आधारे स्थिद्धांत बतावे चे वारताना आधारे। योगी बापा के आपना जीवनमा पन आवुजो थाए। एडले काली देवचकली एक वार पसार थेगे। गुणातिताने स्वामी ए अक्षर ब्रह्म छे एवी वात अंतरमा पाक्की द्रण थेई जाए। एडले काली देवचकली बिजी वार पसार थेगे। आने प्रगट सत्पुरुष मोक्षनु द्वार छे। महराज अने स्वामी ना द्वारा प्रगट आपणने मल्याझे। आवात आपणने पाक्की थेई जाये। एले काली देवचकली त्रण वार पसार थेगे। आने आख न फरक एटले सूं, आख न फरक वेटले सूं, तो एम नामा क्यारे मनुष्य बाव आवो जोए, नहीं, जो आटलू थाए ने, तो काली देवचकली पसार थाई गई, मोक्षनादवार खुली गया, आ ब्रह्मान ने अंदर तो असूं, अनन्त ब्रह्मान ने अंद एवा भक्त ने देह मुकी ने भगवान ना धाम मा जो एम न थी, एतो छती देह भगवान ना धाम ने पामी रहो जे, कहीं बाकी न थी, अद निष्ठा, शास्त्री जी माहराज, योगी बापा और प्रमुक स्वामी माहराज, एम ने आपन ने आखी जिन गी आज वाद द 2001 मा गुजरात ने अंदर भव्य जोड़दार भुकंप आवयो तो, 26 मिजानियो आरिया, अवे ये वखते, आखा गुजरात मा शोक नो वाता आवन तो अड़ले बापा ये वखते वो आदेश आपयो तो कि आ वखते फुल्दोल न उत्सव आपने साधाई थी उजव, रं मंदिर नी पाचल नानू प्रांगन येमा आजु बाजु ना गामडा ना बहुँ जोचा हरी बग्तो, हजारे पूरा नी होई, ये वी नानी संख्यान यंदर सबा थे थी, रंगोत सव तो करवानों नो तो बापा ये ठाकोर जीने पिछकारी थी रंगया, नानी पिछकार थी अन पच्छी आम हरी बग्तों ने संतो बेठा था आम पिछकारी चांट दी थी, कोई नर्डे तो ने पाहम जी रंगोडी गया, अवे ए वखते स्वामी सारंपूर रुकाया, ता ये धरम्यान संतो बापा नी पांसे जुदा-जुदा कारेक्रमों रजु करे भोजन व रंगोड सो, एमा भावे वहतो के एक संत एकदम वसवसो रजु करे के आवखते तो काई मजानो आवी ने, काई रंग उडियो ने, काई लाभन मले ने, दर वखते क्यों होई चे, आवखते यु काई थयू ने, एवे एते संस्कुरत निंदर आबधी वारतालाब चाले, यह बदो वसवसो व्यक्त करे, और पची एमा थी वाद आगल निकले, और पची एमा थी एकदम के के बापा क्या रंग थी जरंगे छे, एतो द्रष्टी करे ने, रंगी नाखे, एतो परश थी रंगी नाखे, एतो प्रसाद थी रंगी नाखे, एतो प्रसाद थी रंगी स्वाम क्षत्रिस चकर्पां टता अल्ग doet घरोंड है को तो पर संग गैंशाक पतलो प्रशुंप पुलने स्वामी आसे संटे इक हैं भद्या भहता हो सांधे भाप या राग्य अंडर द्यौनेश सैग्थ बापाने प्रश्ण पूछो के स्वामी आपनी अंदर आऊ आकर्शन चे आपनी अंदर आऊ एश्वरिय चे के आप द्रश्टी मात्रती रंगी नाखो आप शब्द मात्रती रंगी नाखो तो एटलू बदो जे आपनामा एश्वरिय चे एनू कारण सुचे ए वकते स्वामी एकदम सहज बावे वातो बोल लेता एमा एक वाज स्वामी आ करिती स्वामी के रहस्य एटलूज के शास्तरीजी महराज जवा पुरुष मल्या औने एमने आमने समझावियो के श्रीजी महराज सर्वो परी भगवान चे गुणात इतानन स्वामी अक्षर ब्रह्म चे आने प्रगट सत्पुरुष मोक्षनु द्वार चे आम आपनने सिंपल वाद लागे चे न आवाद आपन एकदम साधारन लागे चे स्वामी तो अनाधी पुरुष चे पन आपडे समक्ष एमने जे रहस्य मुक्ये कईू मुक्यू कि आपनने केटला प्रमाण मा आवाद समझाने चे ने एना आधारेज आपने आध्यात्मिक उचाई चे पोतानी जे काई विशेश्ता चे बाबा आटलानी अंदर मुक्ये देचे जे श्री जी माराजी गरडा प्रथमना चपनमा वचनावतमा किदू के दुनियानी अंदर पन जेटला लोको आगल वद्या चे सिद्ध थाये चे, सर्वग्न थाये चे, देवता थाये चे ए पोताने जे इस्ट देव मल्या होई, एनी उपास्ताना बले करी ने पाम्या चे एने जेवा इस्ट देव मल्या हाशे, अने इस्ट देव माँ जेटली एने निष्ठा थे यहाशे ए प्रमाणे एनी प्राप्ती छे, ए विना कोई व्यक्ति आगल वदी शक्ता नाथी, आपने इस्तदेव सर्वोपरी प्राप्त थाया, हवे एमनी अंदर आपनी निष्ठा सर्वोपरी थाय, एटले आपना बद्धाच द्वार खुली जै, तो त्रोन वात ए आपने आखा निकले ने, त्यारे एनी अंदर बे प्रकार्नी वात ए महत्वनी दे, एक छे, उपास्य स्वरूप नो भेद, आने बीजो छे, उपासकनी समझन नो भेद, पेला उपास्य स्वरूप ना भेद थी, उपास्तना मा भेद पडे छे, गुणाती ता déjàनैं स्वामेम्नी वातो स्वामी के जू वियाई ने तो लिख आवे आने हाथ ने वियाई ने तो भेहस जेवडू बच्चु आवे बराबर ने बालकों माटे जू वियाई ने जू एटले खबर चे ने माथामा पड़े ने पिलू करडे चे एने जू के वाई ए वियाई वियाई एटले सू वियाई एटले खबर पड़ी जैने खबर पड़ी खाले हाँ पड़ो वियाई एटले खबर पड़ी ने सुखे वो अमुक ने अन्थी खबर पड़ी वही शब्द आपो भी जोएना माटे ए पोता ना बच्चाने जनम आपे ने जू तो लिख आवे ते लिख तो जू करता ही ना नी होई बराब बनेनू बच्चु के उटो होई तो जू करता ही ना नू होई ने आने हाथनी वियां आए तो के उड़ू बच्चु आवे भेस जवडू तो एक दिवस्तनी लिख होई आने एक दिवस्तनी हाथनी नू बच्चु होई बनेनी साइज मा किटलो फेर होई बनेनी आम तो एक दिवस्तना चे ने साइज मा किटलो फेर चे आवे एनु कारण सु कोना पेटे जनम लिदो जे, एज कारण चे ने, एवी रित्ते भक्त तो दुनियामा बे जना माला करता होई, अने बे जना पांच-पांच माला ज़ करे, बे जना आठवाडियामा बे वकत मंदिरे दर्शन जता होई, बन्ने जना एक सर्को धर्मादो क कितलाक ये पोते माता जीने मानता हासे, कितलाक चे महादेव जीने उपासना करता हासे, कितलाक वली कोई देवताओनी मानता उपासना करता हासे, कितलाक हुरा-पुरा देव बदरावता होईशे ने, एने मानतान, एने पूजान, एने प्रत बदु करता हासे, कितलाक ऐली मलीन मन्त्र तंत्रह कड़ता है, मलीन देवतोओ। Ч atra चाह् droitे था उपासनाइ कड़ता है। हां किटलाख सात्विक लोको हशे ए भगवान न अउतारों न उपासना पंड करता हशे जेवी कक्षानों सामे उपास चे स्वरूप चेने एवी एने प्राप्ति थाए जे कक्षाना सामे चे एमां आपणी काई विशेषता न थी आपणी एवी जिग्या यावी ने बेसिक श्रृ original माहराज मuteur में भूक्तानें स्वामि ने बात करी के मुट्शाम आज तुम भ ऐडिी फुटी जाए तो त्मने साजी करता हुड़े प्रश्णनों हार्द सुँआतो कि आपड़ी एटला सामान्य चीए कि आटलू ही नथी आवड़तु दारो कि तुमड़ी फुटिए तो हाजी करता है नथी आवड़तु मुक्तान साथ कि माहराद नव आवड़े तो माहराज कि कि मुक्तान स्वामी भले तुमड़ी साजी करता नव आवड़े पन तमे तमारी मोटपने यथार्थ पने जानता नथी तमारा कांड़ामा तो एटलू बदू जोर छे कि कोईक जीवने तमे आईथी पकड़ो आने एने बराबर जंतरड़ामा पाणो घालीन फगावे छे तौतर खगावो तो झाल टास्टअवरे मोटबर अक्षरभामा जाए एवु तमारा कांड़ामा जोर छे पची महाराजे की दो कि एवु तमारामा बल छे एनू कार्णसू छे तमारी विशेष्ता न थी महारी विशेष्ता छे ऐँ महाराज के जे एनु कारण सु महाराजेम केचे के अक्षरधामना मुक्तने पुर्षत्तम नारायनो संबंद चे का तमारे चे अवांतर भिजा कोईने आ स्वरुपनो अनन्त देवताओना लोग चे अनन्त इश्वरोना लोग चे अनन्त अउतारोना लोग चे पन कोईने आ स्वरुपनो डा आपने बले हाव नाखी दिदा जवाज आपने काई माल नथी पण कोना राजाना कुवर ची है गुणातितान स्वामी के के गायकवाड नो चोकरो मुला सारू भले रुवे हैं पण गादी तो एनेज मल से आपने बले साव समझन मान बदी रिते पण कोनो योग थे होशे आपने सामान्य ची है पन योग सामान्य न थी तो पेला मा पेली वाच्चे उपास्य स्वरूपना भेद थी आपड़ी कक्षा मा भेद पड़ी जाई से पन बीजो जे भेद पड़े से ने ये वधारे महत्वनों चापड़ा माटे एक उपासक नी समझन थी भेद पड़ी चता पन प्राप्ति मा फेर पड़ी जये, एकत स्वर्भ होवा चता पन, आवाद गुणातितानन स्वामिये वातों में करी चे, गोपालानन स्वामिये पन करी चे, गुणातितानन स्वामिये के, के श्रीजी माहराद ने, जो नर नारायन जेवा जाने, तो गोलोक अथो बद जो एने श्रीजी महराद ने वासुदेव जेवा जाने श्वेत द्विपनी प्राप्ती थाए। गोपालन स्वामी नी वातों मानोंधाएलो छे एक भक्त ने महराजे समाधी करावी है। महराच जा समाधि आउटा, तो सुंकरता, बेर इतनी समाधि करावे, एक समाधि कर वे इती दाइरेक्ट फ्लाइट जाए है अख्षरधामा। अनिस बीजी का रगारी समाधि हमें लौकल गाड़ी, समझें, आपम बधा लोक माँ पसार थी, जाए। इते अवी समाधिकरावी ने tim它的 coating अक्षर dhamma गयं है तो पेले बदरीकाश्रमा गये पर्शन थे व हो प्रस्षा प्रस्ण थे बदरीकाश्रम मे इने कि ट्लाक आपना महराजन刚 आशर॥न आशरीड एवा कि ट्लाक संतो है अरी भक्तों वी जुए बैले आपनी आंट तो आपने आ लोक मा भेगा रहा हुए पन उपड़ी गया हुए तो यह वा लोको ने पीटलाकने बदरीक आश्रम मा जो है यह उने बव आस्चरेत हो कि तमे आहीं बदरीक आश्रम मा क्या थी? यह पर लुटे दो कि आतो माहराज नुद्धाम जर्लाब नहीं जावी इने पहलो कि माहराज क्या थी? यह जो आ नर नारेन देव देखाईन एज माहराज छे? पहलो भक्त खेके के ना हुँ श्री जी माहराजने बदरीक आपको ओ तो निकले गयो तहां थी? तो आगल श्वेद वीप में एद दशा थेई त्याई आपड़ा केटलाक संतों नरी बक्तों ने जोया आगल गया वैकोठ माई केटलाक ने जोया आगल गया गोलोक में आपड़ा केटलाक ने जोया अने आगल गया तो अक्षरधाम में जोया एटले एणे महाराद ने पूछ एक महाराज मैं बद्धा धाम ने अंदर आपड़ा थोड़ा अरी बग्तों के संतों ने जोया ते ए बदा केम अक्षरधाम मानू आवया अने ज्यां त्यां केम रहे गया महाराज जेकिदू के अमने जेवा जाने अचे ने एवी प्राप्ति अमने थाई चे हवे एणे एवी गांठ बांदी दिदी चे ने क्या मैं पंडे जी ने कहीं तो एणे मना आयाम नथी किटलो फेर पड़ी गयो आपन ने थे एना करता को धाम ना गया होई तो हारू बीजा त्रीजा चन में चांस मली जाए आवी कसर रही जाए कान के पेलू चे ने डिस्टस बो मोटा मोटा चे एक वखत कोई दम मा गुसी गया ने आ लोक मा तो के हो चे गुणाती तान स्वामी के के त्रीजेड च के अक्षर दाम चे ब्रह्मा ने एक पलकारम आपड़ा 666 वर्ष जता रहे छे एक पलकारम आपड़ा 666 वर्ष एटले धारो के आपड़े बेतरन जन में कल्यान थाई ने तो ही पलकार पेला पोची जी जीए अक्षरधाम मा कद्दाच वास्तना रहे जाए ने तो बहु चिंता करवा जे हो नथी एक बेजनम मा पती जासे बहु वास्तना रहे से तो पन स्वरूप निष्टामा खामे रहे जासे कोक लोक मा गुशी जासू ये जाने बहु डेंजरस जा पची येमा थी पाचावळू माराज दयालू छे पन केटलो लांबू डिस्टन्स पड़ी जाए येने पविश्यमा जन्खम समझा से क्या रेक उपास्तनानी वाद पन केटलो लांबू अंतर एटले उपास्तनी बाबत मा माराजे एटला माटे आगरह राक्यो श्री जी माराजे गरडया मध्यना नौमा वचनामत मा वाद करी के हमना सचसंग मा रेतो हशे आने सचसंग नी बधी मर्यादाओनो पन पालन करतो हशे बद्दाद नियम धर्म पालतो होए पन जो पोताने मलू जे भगवान नू स्वरूप एने बीजा अवतार जेवा जानता हशे तो भगवान ना स्वरूपनो द्रोह करो के वासे आने खामी भांक्षे नहीं वांधो भांक्षे ने यहू महराजे कि दू मध्यना नौमा वचनामत मा प्रसंग यहो बन्यो गोपाला ने स्वामे नी पासे एक खंबात ना मिस्त्री हरी भक्त ना दिक्राओ गया अवे बन्यो ते हो कि हरी भक्त तो धाम्मा जता रहा था अने इना दिक्राओ ने प्रश्ने हो आवे हो तो के ना बापा धाम्मा जता पेला एक अगत्य नो दस्तावेज क्याक मुकिन गया था अवे मलतों तो आखा घर मा फेंदी वाले बदे इस दस्तावेज विना चाले हम नो तो आ लोकों ने घणो मोटो नुकसान जायम तो आखा घर गुमाऊ उपड़े हम अटू इतले मुझाणा गोपाणग स्वामी पासावे जही की स्वामी आवी उपाधिया चैका घर मैंसा उल्नी खाणी हमे यही तो आखा घर गोपाणगे ठ्यविना पासा का हमीको नुक्णा जाये आने अक्षरधम जही ने तपास करी हो गामना बापा आशे है ने पुछी आओ कि तमें दस्ता विच क्या हमू क्यों से करावी समाधी गया अक्षरधम मा तपास करी अब यमने वी दिव्य द्रश्टी के चक्षु आपी दिदा आशे के ओलखी जाए त्या तो मुक्तो ना ब ने नहीं भगत पाका आता नियम धर्म बराबर पालता ता डुंगली लसर्ण ने हात नोता डड़ता तीवी तो क्यारे जोताद नोता तो एक एमना धाम मा जाए कि स्वामी खरेखर में बदे जो क्या ही न थी एले गोपाना स्वामी एना दिकरावने पूछू कि तमारा ब पापना खास है दोपान स्वामी कि तालो मली गयो अमोगानन स्वामी ने पहला सादून के कवच्चे क्या है रोकाता ने सिध्धा वाइकुट मा पोगो और पोचया और त्यां पहला बेठाता है ना बबापा तंगली ओ पेरी ने भचन करता द्वराम दून करता ता यटल यटलानमा त्या आविया आविया खरेखर तपास करिन एरी तन निकलो दसतावे जातो बने लो इतियास्चे संपरदाईनों माहराज नूज भजन करता था नियम धर्मपण बराबर पाड़ता था के माम थयू गोपानन स्वामी के का अमोगानन स्वामी माहराज ने राम च लो फेर पड़ी जाई छे अने एने लिदे भजन महराद नू करे अने चता पन लोकनी प्राप्ति मा घणो फेर पड़ी जाए बद्धा लोकनी वाद करी छे महराद जे मध्यना चोविसमा बचनावत मा अक्षर धाम सिवाई ना बद्धाज लोक नाश्वंत छे यू कि दू जो लोक नाश्वंत थाई गया एनो अर्थ कि जे मोक्ष के मुक्ति छे ने एपन नाश्वंत थाई गया लोकद न थी रेवानो तो मुक्ति क्या रेवानी छे एटले काई पर्मेनेंट प्राप्ति न रही आत्यंतिक प्राप्ति न थी वच्मा क्या खलवाई जी जो आपन इनम मनाई तो कल्यान मा भेदरी जाए बिजी वात कि आपड़े जे काई करिये चे सत्संग करिये चे बक्ति करिये चे धर्मादो करिये चे आपड़े बदाने एक इच्छा कई चे बस महराज राजी थाए आपड़ा उपर पन्ड मने जेम चे जाने त्यारे हुँ राजी थाओ, कल्पना करो, सोना मंदि राखा, आक्षरदाम चे, खाली पलू पलेटिंग ने हाँ, सोना नू, आख्या को खाली मुर्ती नहीं, बद्धू पाया माँ इतो थी माँने शिखर माँ कलस होदें, आपने बदा कलस, सोना न कलस कीए, तो तम जानो चोने, कलस नी ऊपर पलो, बलू, पलेटिंग करेल ओये जए, पत्र लगाडेलो ओये, इने अपने henna सोना न कलस कीए, नककर नाम थीओ द्धू, पण आक्षरम पाया माथी शिखर सुथी, आक्षरम नककर सोना मंदिर न कोई बान्धे, यहना माटे fundraising करे, किटलू मोटू काम करें, किटला लोकों सत्सक माँ खेंचा किवाई, त्यारे आटलू मोटू काम थाए, एवू मोटू काम कोई करें, तो महाराजी के हुँ राजी नत था आम तो सारूच्चे सेवा करें पण यथार्थ राजी पो था तो जो मने जेम जाने तो हैम जेम जानवा एटले महाराजी ने सर्व परीचे ए वा आपनने समझाए श्री जी महाराज परमशो ने साथे राखी ने लोयामा नागड़कामा पंचालानी अंदर आवी बदी सर्व परीपनानी जबरी वाथो करी, पच्छी परा मनसों ने कि तुखए तम्हें गाम्डे वीचरण करवा जाओ, कथा वारता कर जो, उपासना नी वाथो कर जो, संतों बदा गाए गाम्डे वीचरण करवा, 22 महीना पची पाच्छा आव्या एक संथ के कि महराज अमीं तो एटलो बद दो महिमा की दोने कि साक्षाद दत्तत्रे अने कपिल ये जेवा आउतार थेगे अने एवा हमारा सहजानन स्वामी चे महाराज बीजा ने पूछू के तमेसू की तू अरे महाराज अमे तो ये ना करते है वधार मुई साक्षाद आउतार थेवाज अरे सहजानन स्वामी चे अब ये चाती ठोकी ने वातों कर दी दी महाराज बद्धानी वात सामधी राजी न थेया महाराज के कबूतर ना कबूतर रया कबूतर चे ने भोड़पन नु प्रतिक चे अने सारा शब्दों मां कोईने मुरक्केव हो इंतोंने भोडोकेवाम आवेशे महराज के कबूतर ना कबूतर रहा पची महराज के के तमें 32 प्रकार ना पकवान न खादा होई अने मुला नी तो आटली खाली चीरज खादी होई परण चरह ओड़कार आवे त्यरह सेनों आवे मुला न ओड़कार आवे एवी रिते महराज के के अमारी पुर्ण पुर्श्वत्तम पना नी वादनों ओड़कार न आवे तमने महराज ये करीशे तामे वच्नामुत माचो तो ेमा बधा प variकार नी वाद Son और शमय को कि कंजिते हैं विसकंग में भक्त सारी सवामि त्या 16 पहतानी वात करी से मैं भक्त किता है विसकेश्ण्य भग्वान ना आश्रित चिये, नर नारायन ना आश्रित चिये, एवी वातों ही करीछे वच्छना मुटमा, क्यांके वी वात करीछे, अमे तो गुरु चिये, उपदेश्टा चिये, आचार्य चिये, एवी वातों ही करीछे, क्यांके वी वात करीछे, एज नर नारायन अमे चिये, क्यांके एमा थी कया शब्दों ग्रहन करू, कोई व्यक्ति एम के एनो आपने परीची खबर होई, तो ए पोते दस्मू दोहरन पास होई, बार्मू दोहरन पन पास होई, एमबीबीएस पन थयला होई, और एमेस पन थया होई, और एफार सीएस पन थया होई, और एमसी एच के बीजी कोई डिकरी पने हमने उचा मुची प्राप्त कर ली थी होई, पची आवी ने बेठा होई, आपण उना परीचि आपने तंसलते साहे जेसं चेला शें था वह जहें आ है करो हम महाराइच क्या टकिर आपने बलो था पनी चितना थेसे अ क beanác जैने के शैवाया और बाफार थी ट्र Jazz के नहीं महाराद नो एजेने समझायू आने जेने पकड़ू अत्ती उत्कृुष्ट वचनो जे उपास्तनाना चे ग्रहन करवा एव महाराज शिक्षापतरी निदर किदू 101 और 102 नंबर नो श्लोग एमा महाराज किदू उत्कृुष्ट शब्दो चे एने ग्रहन करवा एव शब्दो थोड़ा होए तो पन एनो ओड़कार आपन आओ जे महाराज के के तमने आटली वाद सामबलवा चता पन ओड़कार ना आवयो कारण सुमतू गुणातिताने स्वामी त्या वड़तालने अंदर बिराज ता ता रगुविर्जी महाराद ना मेडे सभा थैती सभा ना पोर्मा रोज कथा था एवी कथा एमा मध्यना नौमा वचनामुत निरूपन गुणातिताने स्वामी करता था सामे शुकाने स्वामी पन बेठा था अने गुणातिताने स्वामी एनी अंदर थी आ वचनो बहार काड़या के श्री जी महाराज पोते हैं के तुछे के ज आवाद तो मेज लखी छे, मचना मुट एडिटिंग करता ता ना मज़ा संतो, कि महराज जरे बोलता ता त्यारे मेज आवाद लखी छे, और मेज एने शोधी छे, एटले कि एनू एडिटिंग करियु छे, पन आ मेडा ना पगतिया चडियो त्या सूधी मने आ वाद समझान नोती, कि महराज आमा सर्वोपरी पणानी वाद आटली करी छे, गुणा दिता नेन स्वामी ए, एटली जवर्जस्त समझावी, तो रगुविर जी महराज एवखत गिदू स्वामी ने के स्वामी, महराज ना चरित्र नीठा होई, आने सून्या होई, एटले कि महराज ना सर्वोपरी एवा इश्वरियो पण जोया होई, आने महराज ना मोडे थी एमनी आवी वाद पण सामली होई, तो पण जीव कहता लखता अटके छे के, आवात कोना माटे हती, जे कहना रहता ने जे लखना रहताई कोण हता, मोटा होई ने, कथा कोण करे, लखे कोण, शास महराज ना चरित्र दिठा चे, एमनी विशेष ताओ जोय चे, आने चतापन जेम चेम, कहता अने लखता अटके छे के, तेरे गुणा दिता ने स्वामी है, एनी जवाब ने अंदर एक दृष्टा अंता प्यो, स्वामी के, के एक वकत, एक घोडा नो सपना मा पग भांग क्यां ठेस वागे एना पग ने पगे फ्रेक्चर थेगियो, सपना माहां, पचिये जाग्यों ने तो सु करे पग अधर राखे आम, एटले एना मालिक ने तु आने काई का इजा थे लागे से, डोक्टर ने बोलावया, बदा सारा होशियार, इने बदू तपास करी, एक्स होशियार वई दावया, इने बद्धी तपास करी, एने कि दू आने काई थे उन न थी, आनो तो सपना मा पग भांगयो से, अवे एनी ट्रीटमेंट सु करवी कोई, जागरत मा होई इने भागे एनी ट्रीटमेंट थाए, आनी ट्रीटमेंट सु करवी, एक बसे घोडा करवा मंदा, जे धड़का करवा मंदा, ते पिला बस घोडा दोडवाज मंदा, ते एने दोड़ता जोई न आए, वातावरन आवी गोड़ो, एटले ए दोडवा मंदा, ते दोडवा मंदा ते खबर पड़े, मारो पक तो हाजो से, अम्थो उपर तोली न उबवतों, आ द्रश्टान तापी ने गुणातितानें स्वामी कीदू कि जे एम पेला घोडानो सपनामा पग भांगयो तोने, एम अमोग जनने शास्त्रना शब्दोनी तंती आड़ी आवेजे, शास्त्र भनेला होई, पन उल्टाना एना एज, एने बांधी राखे, सर्वो परिपनान इस समझन, एने समझवी गठान पड़े, मोटा मोटा ने, श्री जी माराद ना वकत ने अंदर एक प्रसंग वो बनेो, कि चार पनमंसों वड़वान गया था, एक था मुक्तानन स्वामी, बिजाता नित्यानन स्वामी, त्रिजाता ब्रह्मानन स्वामी ने चोथा था था ते मुलजीबाई नाम ना हरी बक्तान गरे उतार हो तो उपर ना माले नित्यानन स्वामी ने मुक्तानन स्वामी रे, नीचे ब्रह्मानन स्वामी ने चैतन्यानन स्वामी रे, आवे ए वकते मुक्तानन स्वामी ए नित्यानन स्वामी पासे संस्कुरुत बनता था, तो वा पी गुवाल ने मलाता, जे वुरुंदावन मा विहार करना रहता, ए कृष्ण भगवान एज आजे आपनने महराज रुपे मला से, आवी वाद करी येटले, नित्यानन स्वामी के के मा स्वामी हुँ तो आओ नथी समझतो, बीजा आउतारोत ना तमें काम जुओ, एमना चर जुओ, एमने कितु के आउ समाधी परकरण क्यारे तमें कैं जुओ, पोता ना स्वरुप माती आउतारोत प्रगट थाए ने लीन थाए येव के तमें जुओ, अंतकाले दर्शन आपे ने धाम मा लेजे येव के एक पन प्रसंद तमें बूर्वनों क्यारे जुओ जुओ तमें सामी के कि ना यहों ने, पर मने तो आचे, तले बहुँ चर्चा था ए एले बुला ने बुलावें कि तमें आनों के नेवेड़ो लाओ, तो ब्रमानें सामी जो के बही माराग गूरु जेवा था हैं, आमा उप पलप जावा परिस तोई प्रशन, आमा आप जावा अ आखी वात मांडी ने करी नित्यानन स्वामी ने मुक्तान स्वामी कि उस महराज तमे को आमाथी सुसाचू एटले महराज एकदम ध्रड़ता पूर्वक बोल्या महराज के नित्यानन स्वामी नी समझन बराबर चे आवात साम्पले ने ले फास्त्टैन्य स्मामिनी एक्दम जट्को लागियो मुक्नित्यान स्मुझे Unless you bet भीजा भदा आउतारो कारी है । श्रीजी महाराज बदानो कारणा फावीवाद स्माध अच्छले मुक्तानश्वामिनी ढटको लागियो गें। डिमेरीन महाराजju कि महाराज आविवाद शास्त्रमा क्याई मले? प्रश्न नम्रता थी पूछायो तो पन भाव शंकानो तो कि महराज में गणा शास्त्रमाँ चासे आविवाद हजी सुधी क्याई शास्त्रमा में वाँची नथी तो आविवाद क्या शास्त्रमा मले? शास्त्र बनाविया कौणे? अचारी बनाविया? करीरी मुख्तानन स्वामी एक दम इल्टे द्रश्टी? महराज ऩह मेरी भूलती पण एक वस्तु एवी हती कि जे सात्विक हता, सारा हता, महराद ना अश्रित पण आता ने मोटा पण हता, पण ज्यान शास्त्र ना शब्दो आवेने, शास्त्र ना सारी वस्तुछे, पण येने लिमिटेशन ना समझी सकें, आने एने लिदे उपास्तानी अंदर एक स्टे बाद घेला जेवा फोए टेनी पासे पेलो आवयो आने बाद करवा माड़ बाद करवाँ आम पंची करण नीत भड़ी शास्त्रों इन तत्वगनान नीत उतपति प्रक्रियान घ्याद तो परवदबाई के के दारू पंची करन ने मारा बलद ने मोड़े बांधवा नुशी करन हर खुशे जा यह ने काई नो थाए यह ने कोई शब्द अरे को के आवे ने पाहे वात करें तुरिया वस्ता नी वातो बदी वेदांत नी वातो शे बदी आम जागरत स्वप्न सुशूप्ते ने तुरिया वस्ता नी वातो करवा आमाड परवद बदी के तारी तुरिया अमारा पगना जोडाना तलिये गसाईज भार ने कोई नो अनादर नो तो शास्त्र नो पन जारे स्वरूप समझवानी वात आवे तरे प्रगटना वच्णो करता पन पेली तंती गुणातितान स्वामी एटला माटे समझावियो स्वामी के के ज्यासुथी पुर्षवत्तम नारना पृत्वपर आव्यान होता जन्म पेला शादी क्या थी होई जन्म पेला आमरे ब्रह्मदर्शन स्वामी ने तरे ब्रह्मदर्शन स्वामी ने एना सस्रानू नाम सुचे नजिक ना सगा क्या है ना के दूर ना बूना क्या है वेवाई क्या है आपड़ा आवडे छे क्यम नती खाल, खबर नती क्यम खबर नती, एक वाक्य मंचवा बाप लेसी जब समझी ग्या यह शेम केचे के मारा सस्रान नाम मन खबर नती तो तमा दिकरान सस्रानू क्या पूछो चो भई जन्मा न थयो होई ए पेला सगपन क्या थी नकी थता होईचे आ वाद करीने गुणादीताने स्वामे ए वाद करीके पुर्ण पुर्षोत्तम नारन पेली वखत आ ब्रह्मा निंदर पदार्या श्रीजी महराज वड़ताल मा बेठादा आम बानी चे आम लाम बाचरन करीन महराज सभानिंदर बीराज मानता अन ये वक़ते चार पाटी दारो बदा बुद्धी शाली पाटी दारो आवे आ सभानिंदर आवे ने महराज ने चरनार विन सामुजोयू सोल चिन न देखाया सामुद्री करत चिन होना जानकार हसे आने महरा नमुखार विन सामुजोयू आने पच्छी बोल्या के महराज तमारा चरनार विन सामुजोयेने तो तमे पूर्ण पुर्षवत्तम नाराण भगवान लागोशो पर थमारा मुख सामूजारे जोएंटो तम अनुस्य जवा लागेो अपने ठाईी सकते प्रिक्टिकली आपने जारे बापानु कारा जोए आपने पने अहो rajad पर जैते पर जारे आमनी सामूजारे तो लग आपना जेवा कल दोगे महराज, तमारा चरन सामोजोए, चिन्हों आमने देखाईचे, लक्षणों देखाईचे, पुरावाओ देखाईचे, पन तमारा मुख सामोजोए, तम बुला पड़ीची, थाईचे नावू, तमारा चरनार्विन सामोजोएचे, त्यारे आमने भगवान लागोचो, मुखा प्रुत्वीपर क्या रे आवया? आ ब्रह्मान ना जे विराट नारायन छे, एने पोता ना बचा स्वर्ष अने दोहड पोर दिवस चड़ियो, त्या सुधी स्तुती करी, त्यारे आ बेचर नार्विन आ प्रुत्वीपर आवया छे, एक गणित छे, आपने त्या, आपनों ह हिंदु धर्मनु जे केलेंडर छे ने, ए आप्रमाने छे, कई रिते छे, थोड़ुक समझवा प्रेत्न कर जो, के विराट ब्रह्मा, ब्रह्मा विष्णु शिव, ए त्रण पन एना अंग भुच्चे माती उत्पन थेला, पन विराट ब्रह्मा जे छे, एनों एक दिवस सवार्थी ते सांसुधी नों एक दिवस, एक दिवस नी अंदर एको तेर चुकड़ी पसार थे और एको तेर चौध ब्रह्मा, चौध इंद्र ने चौध मनु थे जाए, फरी वखत बोलु चु, सवार्थी सांसुधी मां चौध इंद्र बदलाए जाए, और चौध मनु एक दिवसमा किटला मनवंतर पसार थी जाए? चौद मनवंतर हवे एनो जे एक मनवंतर होई ने? एक मनवंतर एनी अंदर 31 सत्यूग त्रेता द्वापर ने कली एनी 31 साइकल पसार थी जाए 31 चुकडी एक मनवंतर नी अंदर सत्युग त्रेता द्वापर अने कली एवी 31 साइकल पसार थी जाए एटले आखा दिवस्त दर में आपड़े गणिया नहीं सवार्थी सान सुदिमा तो एक हजार साइकल पसार थी जाए 71 multiplied by 14 करसों है एटले हजार नी नजी कावस है आखा दिवस्त नी अंदर एक हजार सत्युग त्रेता द्वापर कली सत्युग त्रेता द्वापर कली हवार्थी हान सुदिमा एटला पसार थी जाए आवे एज आखो दिवस्त चेने एना आपड़ी रीते वर्ष गणियाने तो किटला थाए तो एक जे साइकल पसार थाए एक साइकल सत्युग त्रेता द्वापर कली एना 43 लाख ने 20,000 वर्ष थाए 43 लाख ने 20,000 एने एक हजार वकद गोणी नाखो ने आखा दिवस्त ना एले चार अबज ने 32 करोड वर्ष थाए सवार थी ते सांसुदि एव आखो दिवस अने 20,000 विजी राथ पसार थाए एक दिवस अने एक आखी राथ एटले आठ अबज ने 64 करोड था याने ये आठ अबज ने 64 करोड दिवस पसार था एटला वर्षो एटले एक कल्प थयो के वाई एक कल्प एक दिवस एकले एक कल्ब आवो विराड ब्रह्मानों एक दिवस होई एवा विराड ब्रह्माना पचास वर्ष पुरा थे आछे आ ब्रह्मानी आवर्दा त्यारे केटली थे चे आतो ज्योतिश शास्त्र ना आपने बदा शास्त्र रोगेशा, त्यार सुद्य में केटला वर्ष पसार थेज़, पच्चास अड़ी आवर दा पसार थेगी, एककावनमू वर्ष चालू थेज़, अने एककावनमा वर्ष नो आप पेल्लो दीवस अत्यारे चालेशे, वीरा परार्थ पसार थेगी, बिजा परार्थ नी अंदर श्वेत वाराह कल्पे, त्यारे श्वेत वाराह कल्प पेलो कल्प चालेशे, एक कल्पनी अंदर जे चाउद मनू होई ने दीवस मा, एमा थी छो पसार थेगी, त्यार सात्मो चालेशे, एलले आपने सु बोलेशे, स् वाईवस्वत नामनो मन्वपन्तर अत्यारे चाले डिये वाईवस्वत मन्वपन्तर न अंदर 31 चोकडी हो यPhone 형 को पर हुंग Bir वाँग में सत्या विस चोकडी पर ठेग 30,000 वर्ष होई यह माती 5,000 वर्ष पसार थया चे आपनू केलेंडर चे हिंदू धर्मनू आ केलेंडर चे महराजे यह कि तुके 50 वर्ष अने दोड़ पोर एटलो समय पसार थयो चे एटला वर्ष सुधी यहने स्तुती करी चे त्यारे आ बेचरनार्विन पेलली वखत आ पांच हजार वर्ष पेला ने शास्त्रमा शोधो क्या थी मले के 10,000 वर्ष पेला ने शास्त्रमा क्या थी मले क्या थी मले को मले कानके वाल्मी के रामायन पेला थे गी हुचे रामचंदर जी पेला प्रगट थया और वाल्मी के रामायन पेला प्रगट थया अने वाल्मी क कि रामाण में क्या थी होई एविद पुर्ण पुर्षवत्तम नारायन पेली जवखता ब्रह्मान नेंदर पधार्या और पचे आपने बीजे सोधिये क्या क्या थी मले क्या थी मले शास्त्रकार नी द्रश्टी पन क्या थी पोँचे सर्वोपरी पुर्श्वक्तम नारायन नी वात ने अंदर तो महराज ए समझावे छे कि आमें बोले ए साचु कि पहला कोग आचार ये बोले आसे कि पहला कोग पिला बोले आसे साचु त्यार ए वकते मुक्तानें स्वामी ने महराज समझावे कि शास्त्रना शब्दोनी तंती ए आपणने आडियावे त्या सूधी आपणने समझी सकाईनी तो केविरीते समझाए शास्त्र आपणने संत ओल खावे आने संतना वचंती भगवानना सुरुपनो निश्चे थाए अन्तियानू सत्याविस्मू वच्चनाम भते विशेश वात पाची आपणने पाचल आववा नीशे पन महराजना महिमानू प्रवर्तन जेम छे एम एतो एना अक्षर धाम एवा गुणातिताने स्वामी ये करी शके आने एमने प्रवर्त आविऊ मोटा मोटाने आवाज समझवी कठन पड़ती थी गुणातिताने स्वामी एक वात्मा बोल्या स्वामी के एक थी ते लाख बकरा बोले ने त्यासुदी कोई ने काई मुझवन नो थाई लाख बकरा बोले तो इवीक नो लागे पन एक केसरी सिह जो गर्जना करें तो हाथी ना गंड सलफाटी जाए एवी रिते माहरादने बीजा आउतार जे वाके ने त्यासुदी तो प्रश्ण थतो नथी पन बीजा आउतार माहरादनु दिधेलू अईश्वरिय भोगवे जे आने माहरादने बजी-बजी ने एवात है आचे एम जे केऊ एतो केसरी सिहना नाथी हाथी ना गंड सल फाटी पड़े एवी कठन पड़े चे आज आउतार आउतारी नो बेच चे ने पुझे शूती प्रेकास स्वामी बहु सुंदर पुस्तक लख्यू चे के भगवान ना आउतारो एटले सुंके वाई तो एककज भगवान जुदा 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 वेश धारन करे चे एटले ना माटे उपमा आपमा मावे चे भवायो अने वेश एकनो एक भवायो जुदा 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 वेश धारन करीने आवे भवायोत एककज होई तो क्यारेक ए राजानो रोल भजवे ने क्यारेक नो करनो रोल भजवे एवी रिते एककज भगवान छे एक क्यारेक राम रूपे आवे क्यारेक क्रश्न भगवान रूपे आवे क्यारेक स्वामी नारान रूपे आवे तत्व तो एकनो एकज छे लोयानु चौवदमू वचना माराजी बद्द आउतारों ने समान केटे गरीमा नथी मुख्या अलग-अलग क्षाय मुख्या चे इतियास पने वात नो साक्षी चे रामचंद्र भगवान पन आउतार अता परशुराम पन आउतार अता बनने भेगा आता परशुराम नो ते तो पुर्षोत्तम नारायन ए पोते विराठ पुरुष आ ब्रह्मान ना जे विराठ पुरुष चे ने नाभी कमल माथी ब्रह्मा प्रगट थया आपने ए दर्श्य जोई हो असे कणि जिके ओ फोटोग्राप जोई हो असे कि शेष सया उपर विराठ नारायन पोड़िया आने नाभी माथी कमल खिलियुँचे आने कमल नी उपर ब्रह्मा बेठाचे ए उजोई हो असे तो ए जे विराठ पुरुष चे ने आ ब्रह्मान ना एना द्वारा पुर्षोत्तम नारायन ए विराठ पुरुष द्वारा ए कोई इश्वर चैतन्द्यमा प्रवेश करे गम अनुप्रवेश एकले शू संकल्प मात्र प्रवेश्ट बद्धे चानुअनुमा भगवान रहलाचे अनुप्रवेश एकले शू एकले शू एकले संकल्प करे के आना द्वारा अटला कारिय थाओ अने थवा मांडे ए भगवान नो अनुप्रवेश के वाए अवतार मात् उन्हों प्रंध ची आतमा ये इस्वर होई जीविष्वर माया ब्रहाँ परभ्राम्ध मा इस्वर होई पन्पर ब्रहा की जीविष्वर जीचे पूर्शत्तमनाराहेन ये तो जुदा से अने ए श्रीजी महाराज सर्व अवतार ना अवतारी इसे अने पेल्ली वखत आ लोक नेंदर आव्या बिजा आवतार आव्या ता एमा महाराजी शक्ति पन मुक्की आशे पन श्रीजी महराज पेली वकत आ ब्रह्मान नेंदर सर्वोपरी पुर्षोत्तम नारे नाव्या अवे ए वाद आपने समझावे कौन गुणादितानें स्वामी पासे अबेसी दरबारे वाद करी एमने कि दू के स्वामी आ सर्वोपरी पनानी गेड मने बेस्ती नथी तो ग पेसी के स्वामी एमा मने शंका न थी उँ जानू चू के तमे तो एवा संत छोज तो गुणादितानें स्वामी के के त्रीस लक्षन युक्त साधू होई ए खोटू बोले एकना स्वामी ना बोले गुणादितानें स्वामी ना बोले गुणादितानें बस तो अमारा वच जाए बता एवी ना बिज़ कोई उपाए न थी तो गुणादिता न स्वामी आना माटे ज आ लोक ने अंदर आवया माहराद नी साथे के यह ने तो माहराद ना स्वरुपनू जेमचे एम प्रवर्तन कर्यू गुपादा नन स्वामी महान संतता अने तो मुक्तक पंक्ति ना संतता महराज न पंड आ वात नू प्रवर्तन ए गुणातित द्वाराज थाइशके ए वातनो महराज ने स्धिध्धांत श्थापित करवो हुआ था भिपतला माते गोपलान स्वामी द्वारापन ए प्रवर्तन न थाइउ महाराद ने गुणातित द्वाराज पोतानों स्वरुब खुलू थाई चे सम्झाव अशे बदाने तो गोपाराण स्वामी प्रवर्तावी न शक्या तो एक वखत एवु थाईओ के महाराज गोपाराण स्वामी न सपना में दर्शन है आपया पाचा तो हम स्वामी तो हजारवरब स्वामी वखत नई करों यहां चे तें तो एक हजारवरस और यहां आप डूआ सिर्दों यहां अत्यार एक गुपान स्वामी ना दर्शन थात, पने अमने कि तुक नथी रहुमारे, एटले बराबर हिम्मत भेगी करी अमने, आने हिम्मत भेगी करी ने उम्रेठ नी अंदर, सभा नी अंदर, एमने जे सरो परिपणा नी बदी वातो करी ने, श्री जी महराज, बीजा आइड्रेशन थेगियो, विक्नेस आवी गई, पथारी वर्ष थेगिया, बदाने चिंता थवा मंडी, तो रगुविर्जी महराजे जीन आश्वासन आपियो अमने, और पचे रगुविर्जी महराजे गोपान स्वामी ने कि दुख स्वामी जरा मापमा वाद करो, आग क कोई सधी सधी नथी आलोक अने, तो गोपान स्वामी पची उदासिंता ग्रहन कर ली दी, और पची वड़तालजी ने पोते दे, छोडी दी तो, पन गुणादितानन स्वामी ने तमें जुओ, एने केनारा तो मल्या, बोलाना चास्त्री के, अरे स्वामी तमें आवी अंदर गुणादितानन स्वामी आचार्य महाराज, अयोध्या प्रसाजी महाराज बिराज मानता, आदी आचार्य पेल ला केवाई, और गुणादितानन स्वामी जवर्जस्त एकदम महाराजना सरुपरी पणानी वात उपड़ी, तो आचार्य महाराज दुरुजी गया, एमने आवात एकदम नवी लागी एमने किदू के गुणातियान स्वाइन के स्वामी आ नवी वात तमें क्या थी ले आव्या प्रश्न विवेक्थी पूछाय होतो पन पाच्छलनों आशेशन होतो आवात में क्यारे सामबली नथी बिजू आँ तमे घर नी उपज़ाविकाड़ियों एवु लागेशे आ श्रीजी महराज़नों सिध्धान नथी लागतो आ तो तमे बदा आउतारोने नोखा पड़ोशोने बदू अँ तमे उपज़ावीकाड़ियों एवु लागेशे आवो प्रिष्ण बाचल नो आशे हतो कि तमे आवाद क्या थी लिया व्या गुणादितान स्वामी तरज जवावापयो कि तमारा बापे कानो कानमने आवाद करी छे श्री जी महाराजे बीजो कौन केसे अने पछी स्वामी कितु सभामा जावधी वाद चाले छे गुणादितानन स्वामी कोई वाथ सत्य वाथ म कोई दिवस दबात अनो था गुणादितानन स्वामी कि तुक आचारिय महाराज तमने आमारामा केटलू हेच्छे तो आचारिय महाराज कि तुक स्वामी तमारामा तो मने खरे-खरू हेच्छे, अने हतु, अयोद्या प्रसाज जी माहराज ने, गुणाथितानन स्वामे मायुए है, तो हतु कि एमने स्वागतमा आखो आम भव्य संद्मान करवा माटे हाथी मोकलियो, स्वामी बेशवा माटे, स्वामी बेठा नहीं, पर एमना स्वागतमा अमारा प्रत्य तो मने खुब हेच्छे, तो गुणाथितानन स्वामी के, के मारा प्रत्य हेच्छे वाज साची, पन तमारा खजानानी कुची छे, ये तमे कोने आपो, मने आपो, के तमारा दिकरा केशो प्रसाद ने आपो, एटले मने के दुख स्वामी ये तो केशो प् महाराजे पुर्षोत्तम पणानी कुची तो अमने आपीचे। तमने तो मनावा पुजावानी कुची आपीचे। गाधी तके बेशाओ, मनाव पुजाओ, एनी कुची तमने आपीचे। पुर्षोत्तम पणानू प्रवर्तन करूँ एतो गुणातित करी सके। पची गुण गुणादितानन स्वामी के व्यापगानन स्वामी जारे पली वकत लोजनी अंदर आवया अने त्या अगल महराज पासे आवया ने महराज समाधी करावी एमने व्यापगानन स्वामी ने अने ए वकते महाराजे अक्षर धामना दर्शन कराव्या अने त्या अगल यहमने एवो संकत थोयो के मारे बधा मुक्तोनी पुजा करवी छे त्यारे महाराजे एवु किदू के बिजा आवतार जो पुर्षवत्तम नाराण होय तो मारा अननत स्वरूप थाओ पड़ न थया पंजारे एवो किदू के श्री जी मारा स्वरूप परी होय तो मारा अननत स्वरूप थाओ एवी रिते एमना अननत स्वरूप थाया और यहमने बधा मुक्तोनी एक काला वच्छिन पुजा करेली आवाद साची के खोटी स्वरूप अरि पिला के आननत सोय आवाद तो मे क तो गुणातिन स्वामी जी वात करी, स्वरूपानन स्वामी, एने मांगरोल ने अंदर पहला महाराजे कृष्ण स्वरूपे दर्शन आपया, आने पछी एवा बद्धा आउतारो पोताना स्वरूप माती प्रगट करी बद्धाविया, एवा चाची के खोटी, क्या तो पान स्वामी केटली पारा सांबली छे, त्रीजो प्रसंग की तो, क्या परवत बद्धाई ने जारे पेलो आम खेतर नी अंदरे उठाईू, नुरूसी हाउतार क्यो अशे हो संकप थो, और चोविस हाउतारो हाजर थे गया, और चोविस हे चोविस हाउतारो महाराजनी अवाज साची के खोटी, के में परवत बैपासे जावाज सांबली छे, अवाज बदा प्रसंगों नी सीरीज माराज गुणातितान स्वामी करावी, और पचे चल्ले अनन्दान स्वामी ने किदू के चल्ली वाद करू तम ने आवे, आमडावाद ने तर नर्नारायन अनन्दान स्वामी नो तमारो हाथ पकड़ी आनने मंदेर नी पाचल रूप चोकी मा लेगया, और एमडे ए वकथे श्री जी माराज गिदू, कि आवा अनन्द नर्नारायन, अनन्द लक्ष्मी नारायन और अन्द कृष्ण नारायन ए प्रगट स्वामी नारायन नो भजन करें चे एवाद साची के खोटी आने देन स्वामी के आतो मारीज वाद चे आतो मेज साबलेली वाद चे तो बदा स्थब्द थाई गया खुणादी ताने स्वामी ने विशेष्टा शुमती स्वामी आ स्वरू प्रगट करवामा एक तो कोई ना थी दबात अनो ता बिजे स 16 वर्ष ने उमर थाई गयी त्या सुधी पोताना जीवन में एक पंड ऎमने आज्ञानो लोप करयो न थी पड़ देहनो तो पड़तो खामी हती ए वख्गत है गुनादी तानने स्वामी पासे तो स्वामी मारी शूँ खामी चे गुनादी तानने स्वामी के के खामी एक प्रमुक स्वामी महाराज उगनिसोने चोरियासीनी साल मा त्यां अमेरिकानी अंदर लोस एंजलेस पदा रहा था त्यां लोस एंजलेस नी पासे एक पाम स्म्रिंग्स नामनो एक स्थान चे उचाई उपर आवेले दस हज़ार फीट नी उचाई उपर छे अत्यर जेम आपड़े आबू लोको फरवा जाए छे एम लोको त्या फरवा जाए तो बदा हरी बगतों नी बहु इच्छा आते के घजार लोको धा एक आते का आते के अक्षा ना पिये स्वरुप निने चीदाकाश्चि ने बहु छरस वातों करी एकले पचले स्वामी एकल बहु आवेलें respected हReiиком पन एकड़ ईकडम बाहों मा आवेक्या ये वातों करी उपर छे देखातू नती ने सामे छे ए मनातू नती पची स्वामे के के जो आई आपने मनाई गयू तो प्रत्यक्ष स्वरुपमा निस्थावी तो आपने अक्षर धाम माज बेठा छी है कै कि आपने प्रिमान स्वामे कीरतन प्रित्तन गवड़ावी योगिचरान स्वामे कीरतन बोला पूर्सोतम बोला पृत्ते एक किरतन ना शब्दो छे है। पने पुरुषोत्तम बोल अप्रिती आख्षू किर्थन इमा स्वरूपनिष्ठानी वातों चे ए वात किर्थननों स्वामी निरूपन करवा मड़ा एक पंक्ति गवाती जे स्वामी निरूपन करताजे आग प्रवचननी ओडियो चे आपणी पासे तो स्वामी एकदम भाव आपने जम पुजा मा तपनी माला करिये छे एम एक पगे उभारे गया स्वामी और पची बापा के क्या अवतार मात्र आवी रिते एक पगे उभारे ने महराद नी स्तुती करें अपने घुरुना वचन मा जितलो विश्वास होई एटली आपने इस्तदेवना स्वरूपनी निष्ठा थाई चे पची एमा कोई काचा परेती नथी निष्टकुलान अरे निर्गुंडा स्वामी एक पत्र नियंदर आ उल्लेक करियो चे भगजी महराज विश्वे वाद करी चे के पेल्ला तो आमें महराद ने बीजा अवतार केवामा पन थड़को खाता ता एवा अपन महराद ने नोता समझता विजा आउतार जेवा कृष्ण बगवान जेवा पन नोता समझता पना भगजी महराद नो योग थए और एम ना योगे करी और एवु बढ़ा आवे गियो के पची तो आउतार मात्र स्वामी नाड़न दितु कने थू भगवे चे एम केवा अमा लेश मात्र थड़िकाड थतो न थी, एमनी निष्टा छे एक गुरुना वचन थी थाई, इस्तदेवना वचन थी थाई, अने एना थी बढ़ावे, हवे आ वातनो जो आपने वीचार करिये साधनाना भाग मा आपने आगल वदिये चिये, तो आपने किटला मोटा स्था आपने किवी मोटी प्राप्ति करिने बेठा चिये, सहज पने, आपनो साधन न थी, पन गुरु परंपराय आपने वो योग करावे दिदो, अने एने लिदे आपना माटे किटली हायर पोजिशन एमने पोते आपनी बनावे दिदी, ये आपनने पन घणी वर बूलाई जा तो आगल जे अवतारों थाई गया, बराबर ध्यानती सामळवा जेवा शब्दों चे, रदैमा धारवा जेवा जेवा जे, मनन करवा जेवा जे, विचार करिने एनो लाबलेवा जेवा जेवा जे, महाराज एव किदो, कि आगल जे अवतारों थाई गया, मोटा मोटा, थ जे अवतारो थाई गया एना करता करोडो घणु अधिक दैवत आ सत्संगी ना चोकरा मा देखाई छे तो मोटा मोटा हरी बक्तो मोटा साधू अने महराद नो महिमा नो तो पारत स्मावे आवाद गुणादितानें स्वामी चे किधी विचार आपडे करवानों ची के आवाद साची चे के स्वामी हाव टाडापोर नी जावा दिदी चे गप्पू चे के खरेखर साची चे गुनाधितानन स्वामी आवाद करिने सु हरी बक्त न चोकराना खाले वखान करवा मागता था पी आर करता था पी आर पी आर में वह आवे कि तमें कोपने राजी करवा ते न चोकरान वखान करवा था ते गुणादितान स्वामी ज化 पांसे लिए र्वामोज कया हुए, enclosed रर्शियु खुल कुछ स्वामाइ. ये बन्ने बाबत में आपड़े गुणादितानेन स्वामी ना वचनों विचार करें स्वामी ना व्यक्तित्व के हुँचे गुणादितानेन स्वामी त्या जुनागड माताने शिवलाल सेठ आवया अवे शिवलाल सेठ केवा आता नौ लाखना आसामी ये वकते बहु मोट वी आईपी मा आवे वा के वाए बराबर ने आने मोटा-मोटा बे समया एकला हाते स्पोंसर करी नावया था त्या गरडानी अंदर हरी कृष्ण मारादनी मुर्ती प्रतिष्था न उच्छव एना वोल एंड सोल दाता कोई होई शिवलाल सेट अक्षो प्रतिष्था महोत सव आने त्याथी भावनगरमा रगुवर्जी मारादनी मुट्टी पधरामनी करावी एमनी ओलखान एमनी शाखन एमना खर्चे बदू कारिक्रम थेओ ये बद्दू पतावे आम जही जही कार थे वहाँ शिवलाल वहाँ शिवलाल ये उबदे थतो तो ए पचे शिवलाल से जुना गड़ाव्या ए वक्ते गुणादी ताने स्वामे ने मल्या आने स्वामी येमने हार नथी पेरावता सभानी अंदर आगल बेसाडता ही नथी पन सुन केचे खबर चे के स्विलाल तारा मनमा एम जाने चे के मैं गरणामा हरी कृष्ण महारादने पदराव्या आने भावने गरमा रगुविर ची महारादने पदरामनी करावी ते बो मोटू काम करिऊ पन तारा जीव सामो स्वामी सिद्धाननी बाबत मा कोई लोकिक मोबत राखता नो तारा गुर जी मारादने कई दिदू के मारा पर के हुँ है स्वामी के ये तो खरे खरू पन जो मने भी खबर पड़े के तमारा सिग्राम मा पार की छो महिना नी बालकी बेठी चे तो आ मंदीना दर्वाजा आने भी बाबत में शबां पड़े गर्ण कोई लोकिक है तो ए आप ड़ी भी खर упने खराजा आने एटले जो आवाजागे है ये त्यारे खरेखर एवु लागे करिए औने हिसाब में आवे के 10 करोड मांथी 5 करोड थी गया तो आने शूं केवाई खोट पन बीजिवो प्रकार कावचे के 10 करोड नो रोकाण करिऊ आख्खो वरस धंदो करिऊ वरस नानते हिसाब मांड़ेऊ तो नफोथ हो केटलो नफोथ हो तो गणतरी करी 100 रूपयानो नफोथ हो एने खोट केवाई के ना केवाई केवाई के नहीं अरे 10 करोड रूपयानो तमें खाली व्याजतो गणो रोकाण करिऊ शे तमें तो ये केटलो थाए 10 करोड केवाई एक करोड ने एटलिस्ट करोड तो आवा जोए, सो रूपया नो नफो कई नफो केवाई, जे प्रमाणी नो रोकान चे, जे प्रमाणी तमारे पासे मोडी चे, एनी सामे सो रूपया नो नफो कई नफो केवाई, एवी रिते, जे प्रकार नो सत्संग में आपने लाब चे, जे प्रकार न वेल पर ना विचारों, ना ना एक खरी भक्तन आपने दोशों देखाये करे, स्वभा हो देखाये करे, प्रकृती, एनी चर्चा, आम बराबर न करू। आम बराबर ना खरूँ सत्संग में आटला निरने ओ बराबर ना आटला और केवी छिछरी बाबतों में आपड़े फसायल आरीएचे आ मंदिर में आवी ने जये विचार करवा जयो चे के आपड़े लाब लेएचे के खोट खाईने जयेचे दर्शन करया बहु लाब थो दंडवत करया बहु लाब थो एनी वाद पाचला आवानी चे आपड़े केटली बदी कमानी करिये चीनी पण एवी केटली जग्या चे के जेनी अंदर आपड़े स्रवी जाई से आपड़े आऊ बदू लाब सुख न थेले शक्ता महाराजे मध्यना 17 मा बचन मा केई वाद करे चे एक वचन मा विचर आपड़े करिये गरड़ा मध्यनू 17 मा बचना मुझ चे श्री जी महाराजे येवी वाद करे के आ सत्संग नि अंदर जे खराब मा खराब असे साव भुंडो अतिशे एन अंदर अतिशे वास्तना से अतिशे आम अखी दूनियानी वास्तना भेगी करें एक जड़ में इटली बदी अतिशे काम अतिशे क्रोध अतिशे लोब अतिशे स्वाद अतिशे खोट एनि अंदर कदाच कोकना मा रही जासे तो आम आम संबंद हो चे के कदाच एनि खराब मा खराब गती थासे ने तो मृत्यु पची एक कातो ब्रह्मा थासे औने कातो इंद्र थासे एना थी हेठे नहीं गतीनी आए. ख़राबमा, ख़राबमा, खराबमा, खराब गती कई, का तो अपन में लेक ब्रमा क्या था. इतलू तो ठीक, पण एनी पहुंच, अत्यारे तो काई नाथी, अत्यारे तो साव सामाने से, पण अत्यारे जे संजोगों गोठवाई से, ये प्रमाने कदाच एवू छे कि भारत ना प्राइम मिनिस्टर बनी जाए। ये कोई काई नाथी, पण खराब मा खराब थासे ने तो इंद्र थासे के ब्रमा थासे, थोड़ाक समय पची, बहु लाम्बू, समय नाथी, तो आपने खबर पड़े आटला मोटा था आपने संबन्नों बगाड़ी है, इनी आरे, अने वने त्या सुदी सारा राखवा, पर कौने हजार ने लाख उपवास करेहना करता वदार अजे शिवरतलिण उपवास, पर अब्ण आपने बारे बढ़तो हो हैं परनाने क्रमक्षित्र में करीए हैं, आगनाथी करीए, कौने आगनाथी, कौना साने इध्यमान प्राजी करष्ग्यों अपने कमाने करिये अचिये, यह अपने बुलाई जाये, ना, ना, प्रश्णों, यह अपने चुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ आपने मानी न सक्किये, भुलाई जाए, करण के दुनिया ना प्रश्ण ये वाचे ने, ये अपने आनन ने खेची जाए, और आपने ये माथी बहार न निकली सक्किये, एटले सत्पुरुष्ण वचने करी ने, आपने एटलू समझाई जाए, श्री जी माराज अंतिना बी अहेतली के अहेतले सत्पुरुष्ण भहव बहाः नतीम ने खेची जाए, एटल आश्री सक्कितिया उचिव सक्किये, आपने चीव सक्षण बहार ने सत्पुरुष्ण दुनिया जाता, आपने आपने उटे poll याध नट्स, आफने दूत चेख़ं, और आपने आपने मरिं हिप citoyen, आतम प्रिशूदा. सिवजी प्रगट थे सिवजी, आमगे आम आपण। अपनेISH कौसा होगा वहें. तो आपने शुटायरा शुटायर से शुटायरर। नो है वर भांगा पिवे कुई है। शुटायर अपने बाजय भारो खाली जोका काता ही ने। तो यह आपने साहननों करी। जे लोम्रें को अबने करी। तेक बोलोडें विचारिके वहाला आ पादा है। तो आगल पासले में भीचा, हम आपड़ी थे उन्हा थे जाएज पड़ेगा हैं, आटली वर्न सी बियाद। कच, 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 आपड़ा मनमा चाल्या करती हुए हैं, बद्धी बाजुमा मुकी देवानी जरूरी हैं, माल एटलो मोटो हैं, जेटलो कॉंप्रमाइज करू पड़न बदू समाधन करी दो, बुझे महांसामी घणिकद वाद करें हैं, कि तमें 25 करोड़न बंगलो बांतियो हुए, कोई तोड़े, वरस्दाडा में कोई तोड़े, पड़न एवी खबर पड़े कि आनी नीचे तो तेल नो बंडार छे, आने अब जो करोड़नो माल एठे पड़े हैं, अब जो करोड़नो आ 25 करोड़नो बंगलो एने अटकावे छे, तोड़ी आपने नड़े छे, अटलो मोटा माल नी अंदर भले सारा विचारोय तोड़ी नाखो, केम नड़े छे आपने, केम आपने नथिले ही शकता सुख, प्राप्तिनो आनन लेवानी अंदर जेकाई नड़े छे ने बद्दा ने छोड़ी देवाने जरूर छे, सो माथा जाता स आपने माथा चोगाला अर्थ हाँएट, आपने वीजा माथा आपी युथे पन आपने माथा नी अंदर जे बुद्धी पढ़ी निय नथि छोड़ी सकता. माथा छोड़ुवा एटले सु, आम कापीन मुखी देवा एम नहीं, माथु एटले मुद्धी, सो माथा मुखी देवा पड़े ने, ये मालचे आपड़ी पासे, बुद्धी ना नाथी छोड़ी सकता, ये वा तर्क वितर को आपड़ावय करेशे, ये मुखी अने सर्वोप अनन्द, पहला तो आपड़े भोगविए दुनिया ने जे थावे थाए, पाछी मुखी ने बाजुमा, बीजान हम जावन बदू पछी, आपड़े बदू बदू पछी, पहला तो आपड़े जीव माँ ध्रड़ करिए, कि सर्वोपरी माल मने अमले उन सवारे उटतावे मने एवा वीचारो कियम आवेचे, मारी पासे शु नर्थी, एवा वीचारो कियम नर्थ आवता है, मारी पासे शु छे, एवा वीचारो कियम नर्थी करता। शु नथी एना विचारोनी सीरीज होईच आपणी पास है, शु छे एना विचारोनू कोई माप होतु नथी, एनी सामेजारे जोईए, सर्व उपरी पणू एछे, क्या ए आपणने मलिव चे, अने आपडे मानवानु चे, बची आपडे मान सुएटले दुनियामा तो बची पची लोकों लेसे लाब आपड, आपड़ा थकी लाब जेने थाओ होई, आपड़ा योगमा आऊशे, आपड़ी सेवाचे, ये आपड़े बदाने समझावशू, अवे चल्ली वाद, आपड़े आपड़ी वाद करी एमना वचन होथी, हवे एक नजर नियंदर आपड़ आपड़ी जी माहराज, योगी बापा, प्रमुक स्वामी माहराज, जेवा सत्पुरुष्न वचन्थी भगवान नो स्वरुप समझवानू, स्वामी नी वातों सुंके चे, प्रमुक स्वामी माहराज सुंके चे, ये समझाईगी एक वार, पची शु करवानू ये पुस् समाधी थाय, स्वामी नारण दश्रित नहीं है, रहें हिंदू । जहनों समाधी थाय ख्रिस्थियों,оС्य। यहें मुसल्मानों समाधी थाय, बद्धा ने ज्यायां पोता नी आस्ता होई, वा महराज दर्शन वकते गरावेलर्ण। अठ्या कारिय सा मुझता रुछा, व् सुधी थती आवी चे महाराद ना योग नियंदर आ संपरदय नियंदर वी स्थितिय उपास्ता ना बलती चे सूरा खाचर आम जुओ तो हाँ गामठी मानस केवाई काई भनेला गनेला तो नहीं जुओ और जाडू शरीर जाडा लुगडा जाडी बोली बुद्धी तो जाडी ना केवाण के महाराद ने ओलखिया था पन आम केवा आम शुर्वीर भक्तों आवे ना मार फड मावे पन अड़ी रात्रे जस्दन नियंदर बिला दरबार एमनी पासे परस्त्री मोकली संजोगो जो एकांत स्थान रात्री नो समय परस्त्री नो आतो मोटा मोटा रुशीमोनियों दस्ता सजारवरस्त पश्चर्याक करीन बेठा होई ने तो इविकेट उड़ी जाए पन एमा सुरोखाचर सी जेवापोते उभारया तलवार काढी महाराद नु कारिया था पली राजबाई आम तो काठियन बायाती साओ गामडानी सू ब पराने घरना लोकवे सगाई करी एना मातु श्रे कितू के राजु तारी चुंदडी आवे जे बली तारी चुंदडी तो बढ़ बढ़ चुंदडी बली के तो इविके दने ने सीही देखाए राजबाई ने अंदर तो इने मोकलिया के तामें बगवान बजो ते गरड़ अक्षी जिन्दगी असी धारा वरत पुरुष्णी सामे नजरनी एनी चायो न पड़वादे एवी रिते हमने मन्थी पन एव द्रड वरत पालिव जारे या देह चोड़े हमने अगनी अमना शरी न स्पर्ष्ण करी शेके देवताने बीक लागे मने द्रोह थासे कितलू पुपालान स्वामे चूटा पिके शती तो धाम मा गया अगनी ने के चे तमें अड़ो हवे वांदो न थी अन्य पछी एना देह ने बाली सक्या आवा प्रसंगों क्या दुनियामा जुवा मले चे दुनियामा भक्तो थाया चे एक दुरू थाया एक प्रहला थाया एक सी मेता थाया चे के कोई तुकाराम थाया चे कोई कोई मिराबाई थाया चे हजारो हजारो वर्षो ना अंतरे अत्यर आपनने नाम एक साथे बोलिये चे पन वच्चे डिस्टन्स केटलू चे हजारो हजारो वर्षो नू महाराज ना वक्तमा एक साथे हजारो हतावा एक सा अदि आम जे महाराजिक अगलना उतारोने अंदर कोई करिऊ आसे शमर्पन करावी होए तो बली राजा एक समर्पन करिऊ होए हजारों बली राजा हो दादा खाचर जवा आजे जुआ ने आदनी तारिके जुआ अटलू समर्पन दिक्रा आपी देवा धन आपी देवा सर्वस्व समर्पन करी देवा एनी गाथाओ एटली बदी चैन के हवे एनी कोई महत्ता जापने न थी रही यू थे यू बली राजा जेवा आपड़े द्रस्तान तो बिग्या करिया ने सेकड़ों मा जाए एटले हवे आपड़े बोलता ही न थी बहु क्या तो होई खाले के जाम नगर मंदिर थियू बदाए बहु समर्पन करी एक वाक्यम पता ही दिया आपड़े क्या बाजू पेलोसु इमत अधिवास्ति बग्तन बदे बहु समर्पन करी वादपूरी कॉमन थे आपड़े त्या ये तमें जुओ तो खरा दुनिया माओ क्या जुओ अमले तो महराजे जे स्थिति करावी छे महराजे जे परमन्सों बनाव्या छे आईश्वर्य ने अंदर तमें जुओ बदा ब्र आई ट्रांस्प्लांट थाई से तो आई ट्रांस्प्लांट थाई से कोई ने बगड़ी कियो है ने तो बराबर हाट ट्रांस्प्लांट थाई से अरे लिवर बन ट्रांस्प्लांट थाई से किड्नी ट्रांस्प्लांट थाई से अपड़े जीव ट्रांस्प्लांट करे जी सच्चिधान स्वामी इंद्रन लात्मारीन वर्साद वर्साद वर्सावयो कि पहला अजंपानन स्वामी जुनागण मंदिर मां हल चुराइब तो सिव जी पहां पोंचे गया उपर सिदेश्व मादे उपद्राइब उपर महारादनी बाजू मां छिला खड़नी अंदर तो जैने सिव जी ने खखड़ा उपर कहीं बेशो और मारादनी साथे थाल जमोंचो मंदिर उध्यान नथी रागता तो हल चोराइब गया मंदिना काल सवर सुधिम पाच आवी जाओ जिन तो थाल बन करदीश तो सिव जी पेला ने खरेकर रातना लात मारीन जगाड़ो चोर ने आने कि दू के तू हाल हवारुदिम पोगाड़ देन तो मारा थाल बन थाल बन थासे तो पल खरेकर आवे और माफी मागी एक मने सिव जी बापा आवी ने कही गया से तो देवताओ उपर सत्ता जलावे हुक्कम करी शके एवा इश्वरिय ये परमनसों मा एवा कोई तो भगवान थी ने पुझाई ने ये माहरादना दास थी ने रहा अब दे के वा आता मुक्तानन स्वामी ने ब्रमानन स्वामी नित्यानन स्वामी ने बदाम बेठा होई आने माहराज ये बदाने हाजिनिम के हुँ भगवान थी ने कोई माने आकोई एवा नाना किकला जेवा आता एवा आता के भगवान नी वात मानीले पाचा हुँ भगवान थी ने कोई जीब खेंची लेवा थी ने कोई आड़ो बोले ने तो सिद्धाननी बाबतमा ब्रमा प्रच्छी बापों ने के बे दिवसमा स्वामी नाणनू भगवान पुन उतारी नावुचू। यहुँ कई निकलाता ने। पन ओगली गया। ते कई हज सुधी ओगली गया। महराजे केटला घूम्टा तनायवा आवा पूरुष पासे। यहुँने गोडा खवडावया। रता अंदला थाय त्यां सुधी खटरसना वरत्मान पडावया। यहुँने महराजे हाड हाड करया। टाटनो आपयू एक वेदपन। यहा संजोगों माती पसार करया बदाने अने बदा महराज ने हाड जोडीने के निगम कहे अनुमानने मुनी वरने नावे ध्याने ते वालो अभीने वाने। किर्तनो महराज नाच बनावया। कि महराज नी आखमा महराज ना पापण ना किर्तनो महराज नी चाल ना किर्तनो महराज ना हास्य ना किर्तनो महराज बागना किरतनों बागना छोगलाना किरतनों तनमा ही थे आज भगवान चे तो ए बरमनसो आवा पुरुषो जेनी पासे हाज जोडी न उबारे महाराज के अंदाना चटावा मा आवा मुक्तो ने पन वश वर्तावानु जे सामर्थे चे ए पुरुषोत्तम नारेन से हजारो लाखो करोडो अबजो लोको भगवान ने माने चे बद्धा पोत पोता ने रिते भगवान भजे चे आने जुदाईदा स्वरूप मा एक जिग्याए एव वचन न थी अंत काले हूं तेडवा माटे आविश जाओ जाहर करो माहराज एव कितु मारा जनने अंत काले जरूर तेडवा आवू बिरुद मारु एना बदले सर्वे जनने जनावू जाओ को बदाने खाली तमारा माटे नहीं तमा बिजाने को जाहराद करो मारु बिरुद एव बदलवानू नथी आज चुटणी ना वचन जेव वचन नथी महराज केके मारू भीरूद एक क्यारे ही बदल्वानु नती त्रिकाला बाधी अने ए महराज आजे तेडवा आवेशे प्रमुक स्वामी महराज आजे तेडवा आवेशे दर्शन आपी न लिजाई शे त्या गोंडल यंदर निर्मल सी राणा यहना मातुश्री ना धाम्गमन निमित्ये पार्यण आती बापा पासे जीने वाद करी 2005 माँ घणु करी अपार्यण थे थी तो स्वामी पासे जीने वाद करी के स्वामी आब दी वाद थाय यह सतसंगमां तकाले महराथ तेडवा मात आवे號ैं आप तेड़वा माट आओ, ये के हुँ वाद सामबर तो दोखरो पन मने बराबर येमा प्रतिती आओती नोती, पाण मारा घर माज एवाद बनी, के मारा मातूश्री धाम मा जता पहला, मारो भाई राजेंदर बाजू माज बेठो तो, अने अड़ोकल लाकसो दी बोलता रह अने हुँ धाम मा जाओ छू, त्यारे मने लाग्यू के ना एवाद साची छे, तो आजे एवा ऐश्वरे पशी दरेक जी के के परचानों बतावें, तेज नों बतावें, पन वचन बधाने अमने आपे लूचे मारा जननने अंत काले जरूरे तेडवा, आवो बिरुद मा एवा जननने जनावू, तो एवचन माहराजे आपियू, आने अंत काले आपने हाथ पकड़ीने अक्षर दाम पोता नी पांसे बेसाडवानों कोल आपियों, तो ए महाराजे पोतानों बजन करावियू, अलोकिक सामरिथिय माहराजे पोतानों प्रगड पणू गायम माठे आप रुठ्वी पर राख्यू एव कोई अत्यार सुधी एव वचन आप्यू नथी। एटला बद्धा वचनों एक वार वचनों विचार करें पछी आज महाराजे वाद करी अरे महाराजनों एश्वरिये चे सामर्थे चे एमनू कारिये चे एनों विचार करी पछी आपने आनंद अखंड रया करें आनी साथे महाराज एक वाद बतावी कि आवो निष्ठानों केफ आपने रे विचा कोई नो भार आपने नो रे कोई नो भार आपने नो रे कोई नो आश्रा नी हवे जरूर न थी आथी ना पगलामा बद्धा पगला आवी गया एम पुर्षत्त लेक् Walker नै रे नो रे नो आश्रौ थयो देवताओ करें अधिक तो आपने बता थेह गया एमना संबंदे करें आपने बले हाउ सामाने चीरative पड़ न संबंदे करिना करता दो अधिक थाई गया, जे निश्कुलान स्वामियमना किर्थम मा थयुँचे, के मोटा मोटा देवताओ चे एवा देवताना दर्शन थाता नथी थोड़ी वात मारे, एवा देवताओ, जेना दर्शन लोकोने नथी तता, ए देवताओ पन मु जरूर न थी, अवे तो कल्यान नू सदावरत आपड़े आपता थे गयो मारे जे किदू, के मारा भक्तना दर्शन कर्शे नू कल्यान थासे, त्यां सुधिया आपड़े नमुकी दिदा, एनी हवे आपड़े जरूर न थी, पन साथे साथे एक वात ए पन समझवानी, श्री कृष्ण भगवान चे, किटलाक न सुधाई चे, सर्वोपरी पनानू रियेक्षन आवे, जो गुरु थाकी, सत्पुरुष थाकी आवात न समझानी होए ने, तो सुधाई, चेम दवा सदेनी ने रियेक्षन आवे ने, रियेक्षन सुधा आवे, तिरस्कार करता थ श्री माझन वक्तमा कोई कहता है के तो यह तो हनमान जी सारंपुरमा चे ने हमारे है, यह के हनमान जी न दर्शन आपियावी हम, यह के? लंगडो हों के? इवा शब्दो वापरे, श्री जी महाराज ने गमियो नहीं, यह थबको आपयो, कि हनमान जीनु जीवन चे, एनो स सोमो भागी तमारमाँ छे, किदू शास्त्रीजी महाराजे, तो खोटो केफ, अम्था पाचो के हो है, कि आम मिनिस्टर आवे कोख, कि राजकारन नेता आवे, तो एना पगमालो टे, एना पगमालो टे, अने के कि आपने क्रिश्न बगवाने मात पगे न लगए, अरे भई, क क्रिश्न बगवाने सुगुनों के रोचे, पगे ना लगए, माहराजे विवेकापयो, रस्ते चालता शिवालाई वगेर आवे, आदर थकी, नम आदर थकी नमस्कार करवा, ए रीत नथी, जे सदपुरुष्ट थकी ना शिख्याओ, इना आडेधर सर्वो परीपनु उपासनामा खामी चे, उपासनामा खामी नथी, पन जेने नथी आओ समझातू, और बीजे माथू नथी मुकी चेकता, समझू के एना सर्वो परीपनानी अंदर पने खामी चे, अमारे संस्वामी कायम केता, के वरुक्ष होई, आमबो होई, एने जेम-जेम केरी आवे ने एम नमतो जाए, जेम-जेम आपडी अंदर वधारे निष्ठानी द्रडता थाए, एम नम्रताने दासभाव द्रडता तो जाए, अकड़ पनू नहीं, आतो खोटो केपचे अउतारो नामा माम करवा, ए रीत नथी माहराद नी, ए सत्पुरुष्णी रीत नथी, एक खोट खाली निष्ठानो तो नाम चे, एना जीवन मा प्रश्णा आउशे तेरे खबर पड़ से, पन माहराजे ए रीत आपड़ने रुडी रीत बतावी चे, कि सर्वो परी निष्ठा आपड़ी होई, आने साथे साथे शास्त्री जी माहराजी के उकरू बद्धानो आदर, आने सर्व देशी पुरुष्केवाई, तो एवी दिते, सर्वो परी भगवान पुर्शोत्तम नारने श्री जी माहराजी आपड़ा आंतर मा द्रड निष्ठा थाए, एटले समोझ वो काली देव चेकली एक वार पसार थेगे, एवी निष्ठा आपड़ा आंतर मा था, एवी झाल झाल झाल